अगर दो बेटे हो तो उनकी मा चाहती है कि वो राम लक्ष्मुन की तरह रहे और इस मा की भी यही इच्छा है यह है राम गुड बॉय का बॉरंची कार स्कूल में सभी इसे ही फॉलो करते हैं तूम सारे लोग गायंग ना कर क्यो अए हो। उस लड्दू से तुम्हारा भाई बात कर रहा है। उससे क्या ? वो लड्डू चोरी करते पकड़ा गया था दो दिन तक उससे बात नहीं करनी है ऐसी रिचनों से पनिश्मेंट दी थी फिर भी तुम्हारा भाई उसे बात कर रहा है तू आकर कहेगा तो वो मान जाएगा ओ लड्डू, तू रो मन, मैं हुना तेरे साथ इदरे पर आ रहे हैं ए लक्षमन, इदर देख लक्षमन और ये है लक्षमन जिसने अपना नाम लक्षी रख लिया जो है बदमाशू का प्रेंड एमबेसडर तीचर ने उसे बात करने से बना कर दिया है तू क्यों बात कर रहा है ये मेरा फ्रेंड है, मैं बात करूँगा अब मैं कह रहा हूँ, उससे बात मत कर तू मेरा बाप है जो देरी सुनो चल निकल कदे, बड़े भाई से जुबाल लडाता है अरे उससे कुस्तो सीख, बेकार लगों से बात ने करता है वो मेरा फ्रेंड है, उससे बात करने में क्या बुराई है तू मुझे भी उल्टा जवाब दे रहा है मुझे तुरे नर्फ मारदे से पहले ही ड्रामा करता है रुक जाए राम हैपी, क्योंकि उसका इगो सेटिस्फाई होई लगी हुआ अनहैपी, जिससे उसका इगो बढ़ भागत सिंग के बारे में आप क्या जानते हैं बोलिखिये राम पढ़ाई में फरस्ट है और लगी भी फरस्ट है, लेकिन मस्ती में दिन रात फिल्में देखता है और बचे हुए समय में मटर गर्ष्टी करता है तो सोचिये परिक्षा में वो क्या लिखनेगा तुझे तो वाई, क्यों मार रहे हो, बता कर मारो ना पापा तुझे से गधे को पैदा किया इसलिए तो उ tahunmadı भगत सिंगॉड शाहिद इवगन की जानता I you मेरे सारे राइट रॉंग है और उसका सब कुछ राइट ऐसाल लए कमाद दोनुकी सिटुइशंज वी ऐसी उने फाइट करता है तो लएट्य रिंग रॉडपर ऑगकर ये क्या हाल बना रखा है कहां से आ रहा है तू कली तो आपके जूते से मार खाई थी पापा और अब ये चेन संडे को तो रेस्ट कर लिया कीजिए अगर एक जैसा होना होता तो हम दो क्यों होते और वैसे भी वह पापा का लाडला है तो मैं अपनी मा का प्यारा बेटा हो एक मयान में दो तलवारे नहीं रह सकती ऐसी गलत बाते नहीं सोचते बेटा चाहे कुछ भी हो जाए तुम्हें राम लक्षमन की तरह रहना चाहिए आरे छोड़ो मा मैं लक्षमन नहीं और वो राम नहीं रावन है ये कल यूग है अगर समझाना है तो उस दर्शत को समझाओ कि रोज रोज मुझे मारा ना करें परिस्थितियां चाहे जो हो इनकी माँ चाहती है कि ये दोनों राम लक्षमन की तरह रहें राम सिंसियर है क्योंकि वो किताबों को फालो करता है लकी भी सिंसियर है क्योंकि वो अपने दिल को फालो करता है इन दोनों का मिलान भला हो सकता है सिचुएशन देखकर तो ऐसा नहीं लगता है जैसे जैसे ये बड़े हो रहे हैं, इनकी प्रॉब्लम्स भी बड़ी होती जा रहे हैं आधर्श जीवत को अपनाने वाला राम और अपनी मनमर्जी से चलने वाला लखी देखते हैं इनका क्या होता है Mr. Ram, to be our S.E.P. Mr. Samy, to be our S.E.P. Are you happy Ram? Mr. Ram, बिल्कुल नहीं, प्रेशर होते हुए भी जिब शिवा रेटी को हराऊंगा, सलाखों के पीछे डालूंगा, तब मैं खुश होँगा Mr. Ram, जहे प्रेशर कितना भी हो, हमें पीछे नहीं अटना चाहिए Mr. शिवा जैसे लोग राजनिती में नहीं आने चाहिए सबका खुलासा करने के लिए सही वक्त का इंतिजार कर रहा हूं, गुड लगु Mr. Ram, बुचरे Shari अरे, ठीपन, बुचकुल जाना Mजह हुच्छे मुछे जाना मुझे नहीं जाना मुष्किल तरी मुष्क् Liber गरी है पीछे जिश क्यूं हुआ प्रप्लेम Dad बड़शी वानी der आज मयिक्त मुफई तुम्हारे खिलाफ में कोट में गेज कर दूँगा ऐसे क्यों फेक दिया तो नहीं तो क्या मेरे बेटे को बिगरता हुआ देखू लखी का बेटा कैसा होना चाहिए मेरे जैसा होना चाहिए जो अंबानी बनने का सपना देखे फास तु चीजों का टेंचन लेते हो बड़े यह एक बार हमारे होटल आया था दो चाहिए लातम अगले दिन फिर आया चाहर चाहिए देना चाहिए मस्ते आया कि वह इन दिन से आ रहा है तो प्यार थेक शब्द बोल दिया तब से हमसे जुड़ गया ऐसा कॉन सा शब्द बोल दिया जी फ्लाश बैक देखो कैसे हो बे क्या हो बेटाया आज से में आप मेरे पड़े भारी अरा आग बहुत एमोचनली कनेक्ट हूआ और सोचा कि ये सेंटिमेंटल फेलो है उसके बाद ही पता चला कि मुझे और मेरी पैमिली को अपना कर मेरी बजा रहा है जब उसे भूख लगती है ज़रा उपर देखो मेरी चाई की दुखान उसके लिए रिस्ट्रॉ बन जाता है अपने दोस्तों के साथ जब दारूपी नहीं होती है तो यह मार बन जाता है जब भी पैसे की जरूरत होती है तो बैंक बन जाता है ना चाहते हुए भी हमारी तीम की पैमिली चार हो गई और तब से ही अपने प्यार से मुझे मार डाल रहा है उससे कोई भी मिलता है तो ऐसे ही confused हो जाता है इसको समझना इतना आसान नहीं है ब्रह्मा भी बना के confused हो गया होगा इधर क्या लिखा है है Don't drink and drive Drive नहीं करेगा तो ने सबस्क्राइब लिखे जाएगा उमाट जाला लोचिवारा पॉर्ट लिखाट कड़े बहिया ओमाइगाड नमस्ते सर यह किर्णा था तो बेने पकड़ लिया सर मैं आपके भाई का दोस्त हो सर तेरी तो भाई का दोस्त है माँ कॉफी कॉफी बनाओ माँ चाय हाँ पहले चाय बनाओ इसकी तो जलता है राजनीती में कदम रखने वाले हैं शिवा रेड़ी साला चोर क्या कदम रखेगा खा जाएगा सब गुंडे भी अब राजनीती में घुश जाएगे पुलिश क्या कर रही है कुछ भी छापते हैं कॉंस्टिबल चीप वेरी चीप चाय चोरी के पीछे ऐसा है कहा दख तेरे की छी मंगला पेपर हटा दो यार यहां से मुझे पढ़ने का मन नहीं कर रहा सुबह सुबह पेपर उठाकर देखो तो चोरी पुलीश यह सब क्या है मैं तो घर पर बैट कर पूरा देन टीवी देख सकता हूं लेकिन पुलीश की नौकरी करना ना पापा टूल किया अब इसका क्या फाइदा क्यूट कितना मजा रहा है हाई हाई हुष हाई हुष को ली और बंदूग भी फैंक दें यह क्या है दे दिया था Two हम जाती हूँ बादाम का उपमा पापा के लिए देया आओ मेरे पापा well का उपमा पसंद है लेकर उनके बेटे को के अंदर के बादाम पसंद है थीप वैसा जैसे माने बनाया बादाम और उपमा अंदर कोई है पापा बादाम वाला उपमा बादाम में कोलेस्टरॉल होते है वह वहाँ रखते है तेरे लिए नहीं है पापा वो पाद क्या है बता वो क्या है ना वीसा पाप, किसली है? मेरी अमेरिएपा जाने की तमन्ना है. तो तुझे पैसे की जरूरत है? पैसे की मात नहीं है पापा. हुआ के लिए बाअग बैलन्स दिखाना मुझे मतला लगा. हुआ से चाहिए तुद भवएईा से माग ले. वो कमीना क्या पैसा देगा. बागो यह उसे। यह तो गया। पुलिस वालों की दो नहीं चार आखें होती है। हैरी पॉर्टर, शेहर में बहुत क्रिमिनल्स गूम रहे हैं। जाकर उन्हें पकड़ो। मेरे दोस्तों को मारने में क्या बहादुरी है। आवारा की तरह इधर उधर मटर कश्ती करता रहता। घर के काम में हाथ नहीं बटा सकता। ऐसे कामों के लिए पैता नहीं हुआ। शरम नहीं आती तुझे। आती है ना, तुझे भाई बुलाने में। तुम दोनों फिर शुरू हो गए। तुमसे अच्छे तो वो टॉम एंचेरी है। कुछ समय तो मिलकर रहते है। राम तुम जाओ। अरे वाह, कितनी मोहबबत है इन दोनों में। ये दोनों कब मिलकर रहेंगे। अब तो इतने बड़े हो गए हैं ये दोनों फिर भी झखड़ते हैं। मजाओं में ये दोनों एक दूसरे की टांक खिशते हैं। अगर ये मजाओं है तो कोई बात नहीं जी। लेकिन राम लक्षमन सच मच्छा करने लगे। फिर क्या होगा। शिवा रेट्डी, शिवा रेट्डी, शिवा रेट्डी। जमीन का कपज़ोर 65 मर्डर कियो हैं। एक्स्टॉर्शन, ट्रक डीलिंग, ऐसे और भी धन्दे हैं। पॉलिटीशन से मिलकर करोड़ों रुपए कमाकर तीसरे को बिनामी बनाकर तुम खुझ छिपे हुए बैठे हो। और अब राजनीती में आ रहे हो। एक-एक केस पर सौ गवारेड़ी किया हैं। तेरा बजना तो ना मुम्किन है। यू आफ फिनिश्टॉ तु जैसे कमीने को जिन्दकी भर के लिए जेल में डाल देना चाहिए। अरे, क्या है इस ट्रेस का पावर। इस ट्रेस को शरीर पर पहन दे। मैं खौल गया। ब्लड उबल रहा है। अरे, खूम खौल उटा। यह है ओरिजिनल। तुमने जो भी अपने माइंड में मुझे बोलने का सोचा होगा। मैं बराबर वही बोला न। तुने सब कुछ बराबर का। लेकिन एक छोटा सा करेक्शन। तुझे जिन्दगी पर जेल में नहीं डालूँगा। तुझे नंगा करके बीच सड़क कुत्ते के तरह दोड़ा कर मारते होई स्टेशन ले जाकर गन पॉइंट पर तेरह इंकाउंटर कर दूँगा। यह हैं ड्रेस पावर। यह हैं ड्रेस पावर। एैसी तेरी वर्दी की जबान है। लेकिन इस वर्दी के उपर एक और वर्दी है। और उसी वर्दी में है असली ताकत। मैं शिवारेटी यह शपत लेता हूं कि मैं शासन द्वारा निर्मित भारत के इस राच्चे में अपने पूरी इमानदारी और विश्वास से अपने कर्म को करके दिखाऊंगा, भगवान को साक्षी मान कर मैं कसम खाता हूँ, पहले मंत्री, उसके बाद मुख्य मंत्री, ये तुम ही कैसा लगा, साला इसके लिए मैं दो साल से गुंडागर्दी छोड़ कर, अच्छा आद में कदम कदम पर तुझे मुझ जैसे मिलेंगे, डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट मिलकर जब बीच रास्ते तुझे कोलियों से भून देंगे न, तब तब आएगा असलीम मसा, साला, जन्ता का सिवक शिवारेंडी किसी को नहीं मार सकता, इसे छोड़ने का सोचा था, मैं किसी को नहीं मारूँगा, मैंने बापु को वादा किया है, मैं नहीं मारूँगा, तू मारेगा, मार दे उसे, प्लीज, यहीं को ट्रेडिंग करते हैं न, उसको उप्यो करने का दाए मार चुका है, मार चल, ठीक से निशाना लगा, चल, मार चल, एक क्यों वजे से तुम सब को मरना परें वाइज खोब राजीव जान देने के लिए मैं तयार लेकिन इस कुट्टे के हाथ हो मरने से अच्छा है मैं अपने डिपार्टमेंट के किसी ऑफिजर के हाथ हो मरूँ मेरी वजे से तुम सब लगे पनी जान इस माथ डालो शूट मे राजीव शूट मे! वैह प्री शूट मेको शूट मे! शूट मे राजीव विच गां problemas शूट मे राजीव इस अन अरॉडर मेरे मरने के बाद में कोशिज़ा जारी रहए जाहिके! शूट मे! सर्विस रिवॉल्वर को क्लीन करते वक्त मिस फैर हो गया बताकर बन कर दो केस कुलिस के ट्रेनिंग में टॉप रैंकर, ड्यूटी में सबसे आगे, फैमिली में सबसे पीछे, शूटिंग रेंज में टॉपर, छोटी सी चुटकी पर भी अलटनेस, ऐसा ओफिसर सर्विस रिवॉल्वर क्लीन करते वे मर गया, शरूरू, तुम फिकर मत करो, इसका इंसाफ करने कोई ना कोई आए लागी तो, शरूर आएगा, Olood क्याण लिक है, कुस्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च ul मिए कि बात कर यार कुछ बूल अच्छे यार इस लड़की में कितनी हिम्मत है और तू है कि डर्पो को जैसी हरकते कर रहा है तू मेरी बेरी सुरू हो गई मैं मेरी माँ का एक लोता बेटा हूँ एक भाई है लेकिन को किसी काम का रही है अच्छे लगता है भूत नहीं या चुड़ेल होगी टेस्ट करना पड़ेगा अरी ओके मैं अरी ओके सर्वादे चिर्पो तेरा ओके रख तेरी पैंट की पॉकेट में तुम लोग लिफ को मेंटेन क्यू नहीं करते हैं मेरी बात अलग है लीडिस कितने डर गई थी मालू क्या कहा अर पवन कल्यान यह फिल्म बहुत चाहिए अब पर रियाक्त नहीं कर रही March इनके लिए थो मैं पागल हो तोन अपर इस स्पार क को को ओशी नहीं आ रही है मैं हसी हासी थी साइलेंट मोल आप कहती हैं आप पवन गलियान की फैन है और उनके गाने को इंज्ञॉय करें आपको तो इस वद्सक्राणा चाहिए मैं दांस कर रही है दांस कर रही है ? उज़े दिख्यो नहीं रहा देखना क्या है इसमें मैं दांस कर रही है ? लेकिन कह.. इंसाई्ड क्या का अपने मन में पाकल है। मतलब ऑप जो पेंहाले जी थी, वो भी अपने मन में हसी थी पर आप लिफ्त में घबराइनें। तो आप से हज़ार गुना ज्यादा घबराईी था। क्या वो भी इंसाइड यह भी पागल में भी पागल खूब जमेगी यह इंसाइड हसना और और मन में डरना कॉंसेप्ट क्या है इस वायर के अंदर क्या है करंट कहां है वायर में दिखाओ मुझे ओ माइगाड यह लड़की तो तुझसे भी दुखत मागेने की लगी हलो कैसे हुआ कहां ओके मैं आ रही हूं क्या हुआ माडम मेरी मॉम्मी का एक्सिडेंट हो गया है सेप काटते हुए हाथ कट गया क्या उन्हें ट्रक ने टक्कर मार दी अभी आई सीउ में हाँ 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 है तो तो क्यूं करेगा यह होता है रेगूलर र्याक्शन और वह शाली तो सुसु करके निकल गए रहे अब हावना करेक्ट है करेक्ट दिखने में तो परिज इसी रगती है लेकिने टाम अ अपने अपने पैस होते ममी डेडी जाने के बाद अपन पार्टी दे रहा है पुलिस वाला क्या गरेगा तो लगी की तरहा फेट फूट होने गाला कुछ लोग को तो जीने का कैसा वह नहीं मालूम उनके दोस्त नहीं है उनका आइटम नहीं है इंज्वाइ करना नहीं आता है इसे लोग को देखे वह दूख होता है रहे इसे लोगों के लिए एक बड़ जयास एवर्मा इमिडेटली अपने साथियों को लेकर मेरे घर आ जा इमिडेटली तुम सब लोगों को मैं पार्टी यहाँ पर कॉसली स्काच थेंक यहां पर आरुप पी रहां फर्स टाइम अब इसाब तो सुधर गेंगे तुम लोगको देख रोंगा अबीदिक तौं कॉन रोएका थेलो रहे इंडे मांजी हमेश्टा डिस्को डिस्को करती रहती है ना आज घर पर डिस्को करेंगे दोस पूरिष्ट इस तो निए तुमने इस तरह दारू पिकर इन लड़कियों के साथ नाज का रहे थे तुम लोग पुलिस वालों के नाग कड़वा दी तुमने जो भाई राम पूर इस अब क्या है सब तुम ऐसा कुछ बेहूदा काम करोंगे यह मैं सोच भी नहीं सकता अच्छा नाम है उसे यूँ खराम मत करो ठीजी बहुत पड़ी गाति करते हैं अच्छा मैं पुलूंगा ने बस एक बार मेरे हथे चड़ा है कॉमेडी करता है चल में तुम्हें विजा के लिए पैसे चाहिए थे ना ये लो दस लाग थैंक्स डाड़ी थैंक्स मुझे नहीं अपने भाईया को बोल आपी जाकर उसे थैंक्स करें तेरे लिए पैसे लिए बोलूंगा तो गोली मार देगा ओ मैं ये पैसे सिर्फ डिपोजिट करने है विजा म हां ने पास्टन सेफ है मजाक लगा रख है अंग्रेज हो कि समाने का बैंक है और अगर बैंक लोगने कोई आ है तो मास्क लग अब पैचानो मैं कौन हूं बस तुम कौन हो देखा तुमने नहीं पैचाना अपने कहा ऐसा कुछ नहीं ऊगाए क्या करें गल्ती इंसान से ही तो होती है है तुम दोनों क्या खुदूर खुदूर कर रहे हो तुमारी काबिलीत पर इनको शक है इधर आवे बुड़े तुझे मुझे पर शक है पुदा दर गया, पुदा दर गया मुझे देखकर सब दर जाते है इसका मदा ही कुछ और है आई लब फट्टुलो नुम लोग क्यों खरे हो, नुम की दरो दर के आगे मेरी जीन में दरो, दरो है? ओ माई गॉड है! करी हो जा क्या है? यहां क्या हो रहा है तु जानती नहीं है जानती हो जी आप लोग चोर हैं रॉबरी कर रहे है तो सब लोग डर रहे हैं और तु शांती से बैठी है मुझे देखकर डर नहीं लगता क्या? क्यों नहीं लगेगा जी डर तो मैं बहुत रही हूं दरना मैं तेरी आखो में डर दे कर जाता हूं मेरा भरोसा कीजिए मैं बहुत ज्यादा डर रही हूं बाई यह डर है ना डर हम अपना कामकर के निकलते हैं पूलिस आ गई तो देख छोटे अब बात मेरे इगो पर आ गई है तु घबराएगी या नहीं देखो तुम्हें कैस अबितक कम नहीं हुई है लोग मुझसे डर कर बेहोश हो रहे हैं और तु क्योंने डर रही है डर मुझसे सबको माँ डालूगा अब करोगा नहीं यह कहां गई मैं काम कम करोगी क्या हा करूंगी जी मेरे लिए सिर्फ एक बार डर जाओ ना ओकी जी तो फिर डर रही हो तुम्हें डर लग रहा है मुझे बचाने के लिए थांक्स तुम क्या पागल उसे परेशान क्यू कर रही थी थोड़ा सभी रियाक्ट नहीं किया तुम लोग सभी चीजों के लिए इतना ओवर रियाक्ट क्यूं करते हो ना तुम नॉर्मल हो लोग एसे पागलपन कहते है अरे बाप्रे तुमारी फ तुम्हें ऐसा बनाने वाले साइको का नाम क्या है मेरे पिताजी मिस्टर बीन प्रकाश उनकी लाइस्टाइल उनके तौर तरीके बहुत सिस्टेमाटिक है अनहेल्दी फूड को और अनहेल्दी बातों को मेरे पापा पसंद नहीं करते जब भी मैं तुछ से अपने पैसे मा गाली है अगर तुम्हारे पापा मेरी भाषा सुनेंगे गन में साइलेंचर लगाकर खुद को ही गोली मार देंगे हमारे घर में सब कुछ टाइम पर होता है साइलेंटली होता है नॉइस पल्यूशन मेरे पापा पसंद नहीं करते है तुछ सोरी तुम लोगों की लाइफ में कभी बहुत ज्यादा एंजॉइ करने वाला दिन नहीं आया है क्या हमने जब लास्ट बॉल पर वर्ल्ड कप जीता था आपने जैसे एंजॉइ किया वैसे हमने किया किस ग्रह से आया हो तुम लोग घर पे एंटेटीनमेंट कैसे होता है एवरी वीकेंड हमारे घर पर एंटेटेइनमेंट प्रोग्राम होता है उस दिन हम सब मिलकर बहुत अस्ते है अरे बहुत हुआ बस कीजिए तुम्हें इस तरह देख कर बहुत हसी आ रही है माडम का हसी रुको मैं बेहोश हो जाओंगा हमारे इमोशन्स और हमारे बॉड़ी पर जितना कंट्रोल होगा इस दुनिया पर भी हमारा उतना ही कंट्रोल होगा कंट्रोल क्या खाक होगा खुद के फेस पर एक्स्प्रेशन नहीं आते होंगे इसलिए ये बक्वास कॉन सब बना लिया क्या है तुम्हारे पापा फैमली चला रहे है या आश्रम चला रहे है देखो खुशी हो या गुस्सा दोनों बाहर आनी चाहिए अगर अंदर रहेंगे तो बोड़ी टस्में बन जाएगी बाई भावना तुम बहुत खुबसूरत हो थोड़ी भावनाई लाओगी तो और खुबसूरत लगोगी मेरे दिल की भावना को इस भावना तक पहुचा करी रहोंगा जिसको मन चाहे उसे टिकेट देंगे तो पाटी का क्या होगा सर शिवा रेड़ी एक गुंड़ा है एक गुंड़े को पाटी टिकेट कैसे दे सकती है अरे क्या बाद दे रहो वो दो साल से जंता की सेवा कर रहे है एक केट उनी को मिलना चाहिए उस पूलिस मने कब आप है मेज्रेटी अकर देखी जाए तो शिवा रेड्टी को टिकेट देने के खिलाफ है ठीक है न नमस्कार आप सभी को इई शिवा रेड्टी का हारीदि ममस्कार पार्टी के लीडर को और दिल्ली से आये हुए सभी को मेरा विषेश नमस्कार इस बार मुझे पार्टी से MLA टिकेट देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हे देख के रहे हो अरे सभी को मिठाईया बाटो भाई टीक है बाई या तक कres 향 सभी से मत्या कि बाहर गए तो तुम लोगों के कारणा में बाहर निकाल कर तुम्हारा भविश्त खराप कर दूगा कितनों को चिता है मैंने इस पार्टी में, अब इस पार्टी को मेरा हिसाब चुकाने का मौका मिला है, इस बार इस मादव शिवारेटी को पार्टी का टिकेट कनफर्म है, इस फाइनल, मैं घर जाकर जब तक टीवी आउन करूँगा, तब तक ये निउस पूरे राज़े में मैं फैल जानी चाहिए, ओके, क्या बोल रहा है, बोल, अरे बोल ना, मुझे टिकेट मिलेगा या नहीं, शिवारेटी, ये कैसे बात कर रहे हो तुम शिवारेटी, कितने मर्डर किये तुमने, कितने अपरन किये तुमने, लेकिन तुम पर केस करने की किसी पुलिस वाले के नहीं मत नहीं हुई, इतने दमदार निता को टिकेट नहीं देंगे, तो फिर किसको MLA के टिकेट देंगे हम? 100% तुम्हें MLA के टिकेट मिलेगा, और बता हो क्या चीए? Thank you, सच मुझ में बढ़ाई कर रहे हो या फिर, हाँ? मैं सच बात कह रहा हूँ छिए रेड़ी, तुम सच में इलिगल हिरो हो, तुम तो जंगल के शेर हो मेरे राजा, हाँ? I love you. I love you too, राजा. I love you three also, राजा. टोओंगी गहीं का तुँ! टिकेट कन पार्म्हें, अब क्या करेगा तु? तेदी इतनी हमात? जेल भीजने के बजाए उसे पार्टी का टिकट दे कर असेम्बली मत भीजे सर. जैसे मेरी तो बहुत इच्छा है. अरे ऐसे लोग तो असेम्बली के बरामदे में भी खदम रखने लाइक नहीं है. लेकिन क्या कर सकते हैं? ये सब पॉलिटिक्स है विटा. उसके खिलाफ कोई मस्बूत सबूत लेकर आओ. उसके पॉलिटिकल करियर पर ये नहीं. उसकी रियल लाइफ पर भी फोल स्टॉप लगा दूँगा. आज सबसे पहले आप से मिला रहा हूं. आपकी बहु. तुम फस गई हो क्या है अरे असे क्या फस सकती हो हमेशर सब इससे ही फसते है फसने ने दिखा नहीं था फिर परेपास ही चला आता ही है इस कॉमेडी फेस को सेरियस मत कीजे अंदर जाकर दो चाह लिया ही अरे लाई या ना प्रामुजे और देता रहता है तुम तुमारे दोस्त की लव अर उसके बार तुहारे बच्चे पारे बच्चे मुझे हम उजब परिशान कर रखा इसने सत्या जाच्व तेरा बहुत ओवर्याक करा है एत्व मिलाओं काँ इंट इंज आरे अंवरज कंग है इंज सब्सक्राइब्र गाहरं है जलो गाड़ी रोको मैं में नहीं क्यों बताया, ज्यादा जादा इंतर्पा नहीं लिए इस वक्त पेशिंट की कंडिशन बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, ट्रीट्मेंट के लिए कम से कम छे लाग लेगे आप फॉरन पैसो का इंतराम कीजिए छे लाग, कहां से लाओंगा मैं भाईया, ट्रीट्मेंट शुरू हो रही है, आप फिकर में कीजिए लाग कह रहा है, जोटो नहीं बचेगा भाईया, ये क्या कह रहा है हाँ, मैं हूना यहाँ पर, आप रुकिए ओटो गहरी चोग लगे एक बच्चे को, MLA साहब ने अस्पताल में भर्ति करवाया है वो बच्चा भी आईस्यू में है, इससे बताया है MLA साहब बहार आ रहे है, कैमेरां पर फोकुस करो MLA मतलब लोगों ने तो मज़ाग बना की रख़्ा अब ये कार कहा गई MLA साहब की तरफ करो कार भी मार के ले गया वो डॉक्टर रुको, सर, मेरी कार का गई मुझे नहीं बता जैसा कि आप देख रहे हैं, वो डॉक्टर से बड़े गुस्से में बात कर रहे है अगर उस बच्चे को कुछ भी हुआ तो चुप नहीं बैठेंगे और काम से निकालने की फॉनिक दे रहे है जिसे कि आपने देखा, MLA साहब इस बारे में बहुत ज्यादा एमोशनल लग रहे है मेरे सबर का बार टूटता जा रहा है वो बच्चा इनका क्या लगता है बेटा, या फिर भाजा आगे की जानकारी के लिए हमारा चानल देखते रहिए, ओवर टू स्टूडियो हमें अभी आता है अरे इतने पैसे कहां से लाये तू? वीजा के लिए पापा ने दिये थे डॉक्टर, दरने की कोई बात है, इस आउट ओव देंजर बड़े भाईया, छोटू ठीक है, उसे कुछ नहीं होगा अरे भाईया, क्या हुआ? बेटा, मुझे बाफ करतो क्या? यह क्या कह रहा है? मुझे लगा था कि तुम्हां मारे साथ रहे कर हमारा फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है लेकिन सिर्फ बेटा कहने पर तुम्हारे परिवार को बचाओगे यह नहीं सोचाता बाफ करतो मुझे, बाफ करतो मुझे बड़े भाईया, बड़े भाईया, कहां आप इमोशनाल हो रहे हैं? ओ माई गॉड, बड़े भाईया, वो मेरे बेटे जैसा है अरे ले पर जैसे है भाईया अरे लगी, बाहर जाके देख्या ड्रामा चल रहा है क्या हुआ? वो बच्छा चल लगता है, वो क्या लगता है, क्या बता मुझे? नहीं बता, कई पर एक्सिडेंट हुआ था, मैंने उसे उठाया कार में डाला और महां से अस्पताल लेकर आया, बस इतना ही बताए मुझे अब तक हम उस बच्चे को उनका बेटा समझ बैठे थे लेकिन उससे कोई भी रिष्टा नाफ होते हुए भी हमारे MLA गोवर्धन जी उस बच्चे को उपने बेटे जी से कीट कर रहे हैं ऐसे दयावार नेता जी की हमारे देश कोड़ एमेली सहाब ने बचाई एक नन्ही बच्चे की चान तुम लोगों ने ये समझा सर इस बात पर रॉश्टी डालेंगी सर सप्ली सर वो में एक सामाजिक फर्स के मताबिक अन्ना हजार एका शिश्य मान कर चोटे भाई क्या का मीडिया को मैंने नहीं बुलाया भाई लेकिन मीडिया को तुम्हारी और मेरी कहानी को लेकर कुछ तो मिसंडिस्टेनिंग हुई है चाहो तो मैं सच बोल सकता हूँ उस बच्चे की जान बचा कर एक बहुत बड़ा उधारण रखा है हमारे राजम में ऐसे ही मंत्री चाहिए ये सभी निकशनीताओं का कहना है कांजी के सभी नीतागड़ों को इन्हें देखकर खुद में सुधार लाना चाहिए ऐसा जन्ता का कहना है अगर मैं इतना पॉपिलर लेडर हुआ हूँ तो ये सब क्रेडिट मेरे भाई को जाता है आपकी मदद करना मेरा फर्स सार हाई कमांड से कहां से हाई कमांड से और पार्टी ने माधव शिवा रैटी को एमेले टीकित देने का भी फैसला किया है राजा तुमारी ही वज़े से मुझे मंत्रीपद मिल गया है उस दिन सारा क्रेडिट तुमने मुझे दे दिया था जिसने पूरे राजजी में मुझे पॉपिलर कर दिया आप मज़े कीजिए सर मेरे भाई तुम्हें कोई भी परेशानी आये तो पहला फोन मुझे ही करना और अगर कनेक्ट नहीं हुआ तो आप मुझे से करेक्ट हो गया है सर पापा मेरी खुआइश पूरी होने वाली है बापा पॉलिटिक्स में कदम रख रहे हैं संबल कर चलना शुआ हो क्या पापा पक्रे के बाद कब तक खायर बनाईगी है आपका बाई है सर चुड़ हमेशा क्या बजना जाने दे उसके साथ में लड़की भी है साथ में लड़की है अब आया ना उट पाहड के नीचे है लड़की कौन है तुम्हारे साथ मेरी गॉल्फ्रेंड बड़ी मुश्किल से पटाई है अच्छा गॉल्फ्रेंड तुम कहां से आ रहे हो मंदिर जाकर भजन करके वापस आ रहा हूं साथ लाए हो क्या तूखाएगा क्या तुम इसे कब से जानती हो दो तीन मेने से जानती हूं वो तो लगी रहा है तब तो इतने रात को इसके साथ घूम रही हो बसे देखने में तो यह चोर लगता है करने वाले बिल्कुल ऐसे ही दिखते हैं पता है कल को अगर तुमारे साथ कुछ हो गया तो पुलीस क्या सो रही थी कुछ कमीने लोग ऐसा बोलने लग जाते हैं हमें छोड़ने के लिए क्या लेंगे आप ड्रंक एंट्रेव केस रस्पेक्ट दूगा ना सर कभी अकेले में मिलिये ना बहुत रिस्पेक्ट दूगा अच्छा बता काम क्या करता है तू मैं वो एंजिनियर और रहता कहां पर है मेरा अड्रेस वो मजबूरी है सर इसका य बेरोजगार हूं सर, बेरोजगार है तो पैसा कहां से आता है तेरे पापा बहुत पैसे वाले हैं रेडर ओफिसर такой के बाएंगे कि देंनेगे जानते वो भी आता की तरह कुलिस ओपिसर हैं लेकिन थोड़ेते मेंटल है कि अखुप करो अपने मेंटल भाहिया को फोन करो पॉन करो अन्य इस दो मारा नाम के इस अपनी फैमिली डीटेल्स बता हूं मेरी फैमिली के बारे में क्यू है यह लगारे में पूछ यहीं हाई है अलो परेशान क्यों कर रहा तू ए लॉक अपने डाले ने है सर कितना फाइन चाहिए बता दीजे ना हम देखकर चले जाएंगे हम स्टूडेंट्स है सर स्टूडेंट्स है सर वर्मा मुझे कंप्लीट जीटेस चाहिए इस लड़की की ओ हलो क्या है केस क्या है हम दोनों ओवर्ट 21 है लाइसेंस है उपर से मैंने लिमिट में पी रखी है अगर चाहते हो तो चेक कर सकते हो पता चला लड़की साथ में तेरे इसलिए चोड़ा हूँ अच्छा करेमिनल्स को पकड़ो है सर जाने दीजिए सर छोड़ दीजिए सर पीटी में तो बदला वागया इनमे कब आए का क्या पता आपके शेख का टाइम हो गया सर लेक शेख सर यह क्या अब तक थोड़ा सा जोर से बोलेंगे प्लीज मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है आजकल तुमारे बियेवियर में बहुत चेंजिस नजर आ रहे है मतलब टाइम पर ठीक तर से खाती नहीं हो घर नहीं आती हो मुझे एक छोटा सा डाउट है कोई तो तुम्हें इंफ्लूइंस कर रहा है कौन है वो? लखी है डाडी मैं उसे बहुत ज्यादा पसंद करती हूँ उसके अलावा मैं और किसी से शादनी करूँगी आपके मन में और कोई सवाल है डाडी? पूशने के लिए बचाई क्या है? कुछ नहीं? वो देखता कैसा है? दिखने में मेरी तरह डिग्निफाइड तो है नौशने में बखवास है भाशा, भाशा कैसी है उसकी? डीसेंट तो लगती है नौशने में अपने दिल की बात कह चुकी हूँ उसके बारे में आपको और कुछ भी जानना हो तो उसी से जान लीजे ठीक है, उसकी मेरी मीटिंग फिक्स करो हलो, लखी, क्या कर रहे हो? मेरे डाडी तुमसे मिलना चाहते है ओके, तुम जो भी कहते हो सही है लखी एक घंटे बाद आपको ओल्ड सिटी के गोल्डन कैफे में मिलने को बलाया है यह क्या? अपॉइन्मेंट तो वो मुझ से लेगा आप ही तो कहते हो ना, जिसका काम होता है उसे ही जाना चाहिए वही तो फॉलो कर रही हूँ मैं उसने तो आपको अपना ससूर जी मान लिया है कम्प्लेन आपको है, इसलिए आपको मिलने जाना चाहिए हूँ हो गई लव स्टोरी शुरू देखे चलना देखता नहीं क्या ससूर जी कौन हो तुम मेरी बेटी के पास 500 करोड की दॉलत है दस बंगले है, दस फैक्टरी भी है लेकिन तुमारे पास क्या है मेरे पास आपकी बेटी है ससूर जी कल यहां मर्डर हुआ ता लगता है वोई लोग आ गए है भगो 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 यहां पर ठीक है हम सेफ हैं बोला अरे मर्डर वाली जगह पे मीटिंग देच्टी तद तेरी के ताइम ही खराब है उच्च ना कुछ उल्टा बुल्टा हो रहा है ससूर जी यहां आए जल्दी बात खतम कर लेते हैं आपकी बेटी मुझे बहुत पसंद है और आपको ससूर जी बनाना कर चोड़ना मत उसे फक्रो उसे फक्रो हो दखो वहाँ है ओ माइग गॉड यह यहां तुम जानते हो इसे ससूर जी यह सारी अटाक मुझ पर हो रहे हैं यह मुझे मारना चाहते हैं तुसे जिंदाने जाने दूगा लकी मेरे साथ बताये वरने यहाद पहार देंगे अने रफॉप ए और और इक्स्क्यूंज मी उससे पहले इससे बारो अए अे बाले तुम अच्छ घृब्ल बॉड आथ और ये कौन है जो तुमारे पीछे बड़े वो ना आपकी बेटी से पहले उसकी बेटी के साथ मेरा अफ़ेर था उसको और मेरा वोक आउट नहीं हुआ तो हमारा प्रीक ओफ लेकिन बाप पीछे पढ़िए अगर पहले से ये अफ़ेर था तो मेरी बेटी को जोखना था अच्छे आपको जवाब चाहिए जान चाहिए अभी जूखिए भी टूखिए आजाए गे निल्स जाट की stat कि इस प्रें पूल ड जानता ही निए उसके बारे में जाने भी ना उसके साथ भाग रहा था तू मुझे लगा कि वो चोर है इसलिए मैं भी उसका पीछा कर रहा था बात मत करो बात काट डाले का मुझे मेरी बेटी उससे प्यार करने लगी है उससे शादी करने के जित कर रही है इसलिए मिल लिया इसे ढूंडने के लिए एक महिने से मैं पागल की तरह घूम रहा हूँ किसलिए? मेरी बेटी से पहले ये प्यार करता था लेकिन अब वो प्यार तुम्हारी बेटी पर शिफ्ट कर दिया इसलिए मैं अपनी दूश्मने तुम पर शिफ्ट करता हूँ अब समझो मेरा बदला पूरा हुआ सारे हथ्यार अब इसको दे दो ये लो रखो ये हथ्यार तुम्हें दो तरह से काम में आएंगे या तो तुम उसे मार डालो या फिर खोदात्मत्य कर लो इसलिए कि तुम उसकी हरकतों को अपनी आखों से देख नहीं पाओगे एए चलो रे काम हो गया ढादी ये क्या भेज बनाया है और चिला क्यों रहे है लकिन आपको भी बदल दिया है ना मज़ा आया ना मुझे इस तरह देखकर तुम चिड़ा रही हो ना मुझे उसका इंट्रोडेक्शन तो बहुत ही भैंकर था मैं तुमारी शादी उसके साथ चीते चीनी होने दूँगा कभी नहीं ये क्या चड़ रहा है जी बैशन शू जाकर आ रहा हूँ सुन बेटी लकी को मारने के लिए एक बंदा अपना घर बार फोड़ कर उसे ढूड़ रहा है और मैं उससे मिलने आया हूँ ये जानकर वो मेरी जान के पीछे ही पढ़ गया दा रे बाबरे मौद से नाता खत्रा है पर इस से नाता तो मौद से भी जाता खत्रा है नहीं चाहिए हमें ये शेर को सवा शेर मिल गया है तुमसे पहले भी पाट वन है एक लड़की से प्यार करके उसे धोका देने के बाद तुम्हें फचाया मैं अल्रेडी जानती हूँ लखी ने बताया है अल्रेडी बताया है क्या बताया है अरे ससूर जी हमारे बीच धूम बन धूम टू ऐसा कुछ भी नहीं है दोनों की सेटिंग नहीं हुई खेल खतम दुकान बन चाप्टर क्लोस अगर मैं उससे प्यार करते करते आपकी करें तो गलत है लेकिन अगर किसी और के अगर का काम छोड़कर नौकरी घर रख नहीं है वह वह तो वहीं एक्सपीरिएंस मेरे भी तो काम आएगा ना ? तुम तो छाग अगया स्वीटी ? तुम्हारी ही तो ट्रेनर है ना ? सभवाशी इस इसी पाजी मान गया है ? सासूर जी, अगर आपका इगो नहीं मान रहा है, तो इंकार के लिए only one, one reason बताता हूँ वे, reason चाहिए ना तुमें, बताता हूँ, perfect reason बताता हूँ क्यों रहे, तुम दोरों प्यार करते हो, ये बात मुझे कैसे बता चली, सोचा तुमने, ये बताओ एक लड़की अगर एक लड़के से प्यार करे, तो उसके पैरेंट्स को कौन बताता है, दोश्मन लोग, एनिमीज, लेकिन इसके घर में, इसके भाईया ने मुझे फोन किया येस, उसने खुद फोन करके कहा, सुनिये जी, आपकी बेटी एक लोफर के साथ घुम रहे है, उसे बचा कर रखो, और जानती हो, इसकी ये वैल्यू है अपने घर में भाईया ने ये सब कहा? क्यों डाउट है, तो जा कर पूछो, पूछो ना तुम्हें एक चांस देता हूँ, अपने घर जाकर अपने भाईया से कहो कि मुझे फोन करें, और कहें कि आपकी बेटी के रिए मेरा भाई नमबर वन चॉइस है, उसके बाद बात करेंगे योफू परफेक्ट रीजन था ससुल जी बावना के पापा को तुने फोन किया था, क्यों तुझे घर से बहा निकाल दिया गया, कोई कुछ कहें और प्यार तूट जाए तो इस प्यार का फायदा क्या हां? मेरे प्यार के बारे में बोलने वाला तू कोन होता है। कह रहे? तुने मेरे आय जी को फोन करके मेरा कारेक्टर छोटा किया। मैने तो तेरा कारेक्टर मश्यूर कर दिया। मैने तुछे कहा था न के पॉलीज के हाथे मत चड़ना कैसी बज़ाही तेरी ओफ सारा connection समझ में आगिया, basically तेरे प्यार का प्रिक अफ हो गया ना, इसलिए मेरा प्यार देखकर जलन होती है तुझे, ये क्या बखपास कर रहा है, Mind your language, तेरी personal बातों के बाहने में बात करूं तो तुझे घुसा आता है न, उतना ही घुसा, मुझे भी आता, मैंने उन्हें बताया, मेरी इज़त खराब ना, इसलिए बताया, तुझ मेरे पास रहता है, अगर कल को कुछ उंच नीच हुई तो वो मेरे पास आएंगे और कहेंगे, एक पलीस वाला होकर मैं अपने भाई को कंट्रोल ही कर पाया, तो पूरे शहर को क्या कंट्रोल करूंग मैं, मैं ऐसा कभी नहीं होना दोबा, इसलिए मैंने खुद फोन करके बताया, मेरा भाई खैर जिम्मेदार है, रास्ते का लोफर है, अचानक मेरे बारे में इतना रिस्पॉंसिबल कबसे हो गया पे तू, सब भूल गया, या दिला तुझे, वीजा के लिए तुझे 10 इसलिए बारे में कहे लेकिन मेरी इमानदारी पर उंग्ली मत उठा, तूने वो पैसे रिश्वत लेकर नहीं कमाए है, इसकी क्या गैरेंटी है, तुमें मेरी कलफर्ट को पोल गया, तुमें मेरी पैसे कर दोड़ी के सखारें, जा कर रहे हो, औरे, क्या हो रहा है, इसलिए मेरी मेरी डिया समने सखारेंんだ, जाकिनलती है! इसलिए रहा है, एनल प्सके साफोरा यह बखने नहीं है पार मेरी और उस मेरी में हा थोड़ा शान्त हो जाओं बोलना जिन्दगी में कभी मेरी माने मुझे पर हात नहीं उठाया और आज उसकी वज़े से मारा है मुझे छोड़ूंगा नहीं जब तक उसे जबाताना सिखाऊं चैन से नहीं बैठूंगा चाहे उसके लिए कोई विकतम उठाना पड़े वक्त का खेल भी क्या खेल है एक मौके के लिए तीनों ही दजार कर रहे थे भाईया से बगला लेने के लिए लखी है शिवा रिटी को अरेस्ट करने के लिए राम और नॉमिनेशन भरने के लिए शिवा रिटी इनका क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा इसमें शिवा रेड़ी की पूरी कुंडली है सबूत के साथ उसे अरेस्ट कर सकते हो इसी फाइल की वज़े से मेरा बेटा मारा गया मेरी नजर में कोई भरोसे मन नहीं था लेकिन मैं आस तुम पर भरोसा कर रहा हूँ शिवा रेड़ी को अरेस्ट करोगे तो मुझे तो मैं बहुत घट्स है बेटा शिवा रेंडी पर यतने केस और सब के सबूत भी है वो नॉमिनेशन भी नहीं भर सकता उसे भरने भी मत दो उसकी आखों के सामने ही ये सब ले जाकर कलेक्टर की टेबल पर रख दो हलो शिवा रेंडी अब तुम्हारा राहुकाल शुरू हो चुका है तुम कभी मेरे चेले रहे हो इसलिए ये बता रहा हूँ वो एसीपी सबूतों के साथ कलेक्टर ऑफिस बच रहा है नमस्ते शिवा रेडिवाई वो एसीपी रहा है उसके कलेक्टर अफिस रहोचने से पहले उसको उसको खलास कर दियेंगा एज पर चड़ागे पड़ा हूँ है पड़र ने फोन किया है अगर्वाई प्रिक्षिर अजिए वुच्छ देख अजिएए अजा है कर दो जो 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 आ तो लेक्षिंग वेट वेट इस चुट से उसकी नुकरी फिनिश या सुर ब्रेकिंग नियोसु जीप को खोकर हेलो हेलो कहकर भागता हुआ एसी पी अपनी गाड़ी तो बचा नहीं पाया एसी पी अपनी को देंगा अपनी को देंगा अपनी को देंगा आपनी को अपनी को आपनी को वाइस अपनीू गलता है या थोड़े करई मुझे बाट डनी हुआ एक का लोओन आम सब को इया उतरो خी अपनी समी इणार जिटो पकटा नहीं लोग भाए तर शाम को मिल्ना पाल देखे! उशा! उसके तो.. लग कहे! कर दो कर दो कर दो कर दो अ राम और वाहिल दो नो जल के राख हो गए है तो इधर क्या कर रहे ला है इधर मर्डर होंगा एला है चल निकाल देखा अपने काईसा उड़ा है गाडी को पेकार भेपरेजान मादो चल जा बेटा जल्दी गाडी निकालो भाई का जुलूस निकन रहे ला है कई को मार्या में मुझे मार्ना चाहता था वैसे क्यों लेक। होटा णा सिच कौन मार्रा चाहता तो आरी आया के आके काईको मारूंगावै तेरी को भूराण को भूरा था अरे यार एसी पीराम की गड़ी में तेरे को नहीं है सब्दे बोला यह से आपण मारना चाहता है वो तू नहीं है सब्देवा लगता है आपण की बात यह सबज़ गया अपाँ हुआ हुआ भाई आपको मारना चाहते थे भाईया ने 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 चुट दू ने चुट दू भाई शिवारे इंडे ने बोला थे इसलिए आपको तेरे भाई को मारने आया है भाईया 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 कहा है ये शिवारे इंडे वोई भाईया भाईया बुटिए हुआ पुझ भॉआ फॉआ पॉर झाल पटियूस। वगäre भी देख और गॉर चुट सबती जाँ झाल मेरे भाईया को मारना चाहता है न, तु, हां? तु तो क्या है? मैं थो नॉमिनेशन बरने के लिए जा रा था मेरे नॉमिनेशनⁿ एक आओ मै रहाूँ! आप रहे नॉमिनेशन भरने रहे एए! इसको पारना माग चिल्दा रखा साले कहा है! अराज यरे पार! अनिश्यम्टर्ण रखाई मोच चलाई, चलो चल्दी! बुर्णा साले करें एई एई और याँ पिस नीजया झाँ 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 पिस झाँ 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 कोई है तू? नमिनेशन का टाइम हो रहा है, मुझे छोड़ दे कोई छोड़ मुझे, छोड़ मुझे, कोई है तू? कोई है तू? कोई है तू? अब बोलना कोई है तू? तू मेरे साथ तूसमाने क्यों बोलने रहा है? मैं तूझे खड़ाप कर दूगा मेरे बाईया को बहारना चाहता है मेरे बाईया को कुछ नहीं हुआ, इसलिए तूझे मार नहीं रहा हूँ, मैं बच गया तू? मैं तुझे नहीं छड़ूँगा ए, यू आर फिनिश्ट मेरे बाईया को मारने की सोच से ही तेरी जिन्दगी उल्टी लटक गई है और तू मुझे दमकी दे रहा है इस बार पैरों से लटका है तू, अगली बार गले से तो जितना आसान समझ रहा हूँ, उतना आसान नहीं है तूने खलती कर दिया है, साले है? मेरे बारे में तो पूरी तरह नहीं जानता अब कुछ मत बूल अपने बारे में मुझे बताकर और मेरे बारे में जानकर कोई रेश शुरू मत का रखा क्यूंकि रेश के खोड़ों पर लगाउं लगी होती है, लेकिन मैं बे लगाउंग आप पूल यहार माधवशिवा रेड्डी नाइस मीटिंग यू मिस्टर माधव शिवा रेड्डी आएम लक्षमाड प्रसाद मगर यह नाम सुन्त ही मरा दिमाग होंजाता है कॉल वी रग्ये जास्ट लाग्ये शिवा रेडी का नॉमिनेशन मिस्स शिवा रेडी पर इसी गुम्नाम विक्ती ने अटाइक किया और शहर के बाहर बीट कर फिख शिवा रेडी को मारने वाला कौन है वो सभी जानकारी अभी मिलना बाकी शिवा रेडी के चाहने वाले सड़क प्रूतर कर उनके लिए बहुत थंकामा कर रहे हैं जुब हो जाओ तो इंड़ा गर्दी करता था तो शेर की तरह जीता था राजनीती में आया है तब प्राजनीती तेरे बाप की जाइदाद है क्या मंत्री बनना मेरे बेटे का सपना है और वो पूरा होगा अगर इस शहर से तुम्हें प्यार है तो मुझे यहां से वापस भेज़ दो नहीं तो यहां भूचाल आ जाएगा आज ही एक की बली चढ़ा कर आया और दूसरी बल चला गया और तुम खड़े-खड़े देखते रहा गया तुम तो शिवा रेडी की खड़िया खड़ी करने वाले थे ना अब का हो गया जीप भी गई और फाइल भी गई शिवा रेडी को उसके किये के सजा मिल जाएगी जब उसके पापों का घड़ा भर जाएगा जब उ वर्मा सिटी गेज सभी सीवा रेडी के आदमी ही ले जा सकते हैं यह उन लोगों का काम नहीं होगा शिवा रेडी अरेस्ट होने वाले यह बात किसी को नहीं पता थी यह किसी ऐसे इंसान का काम है जो टेपार्टमेंट को बदनाम करना चाहता है उसने बहुत बड़ी गलत कर रहा है पकड़े कर तो क्या होगा तुझे क्या होगा तुझे क्या होगा उसकी जरूरत नहीं है तुम्हारे बेटे को मैं नहीं हमा रहा है सोचा आप से आकर बात करें आपको मैं अपनी कहानी बताता हूं, सर मेरे माबाब के हम दो बेटे हैं, मैं और मेरे भाई है हम दोनों के बीच बच्पन से एक पल भी नहीं जमती थी हर वाक्त एक दुसरे से जगड़ा करते थे जैसे एक ही गर में एक दुसरे के दुश्मन जन्में हो एक रोज जगड़ा थोड़ा सा परसनल जन्में उसने मेरे प्यार को तोड़ने की कोशिश की परताश्ट नहीं कर पाया मेंटल हो गया, सर प्यार से बात इगो पर आ गई मैंने फैसला कर लिया, चाहे कुछ भी हो उसे उसकी नोकरी से अलग करना है और इसलिए उसकी जीप लेकर मैं भाग किया और तब मैंने सोचा भी नहीं था कि उसकी जीप पर कोई हमला करेगा किस ने किया, क्यों किया, कुछ समझ मैं नहीं आ रहा था, सर लेकिन बचने की बाद पता चला कि वो मुझे नहीं बलकि मेरे भाईया को मारने के लिए आ रहे था मेरे भाईया को मारने के लिए आये था फिर क्या, सर मेरा माइंड पूरी तरह ब्लैंक हो गया मेरा बलड कितने हजार किलोमेटर की स्पीड से दौड रहा था मुझे खुद नहीं पता उस वक्ड भाईया पर जो गुसा था उनसे बदला लेना था ये कुछ समझ में नहीं आ रहा था बस एक चीज दिमाग में बैट कही कि जिसने भाईया को मारने की कोशिश की उसे खातन कर जीप पर जिनोंने हमला किया उन्हें मैंने बेरहमी से पीटा लेकिन उन्हें मैंने मौत नहीं थी और इतना सब हो जाने के बाद मुझे एक छोटा सा डाउट आया मेरी तो भाईया से बनती नहीं थी तो मैंने ऐसा रियाक किया क्यों मैं आपके बेटे को मारने माला था अजीब बात है पता है क्यों हमारे खून के अंदर मैजी की कुछ और है इतने दिनों से मेरी और भाईया की बनती क्यों नहीं बनती क्यों नहीं यही सोचता था मैं हम दोनों की कपकी बन गई थी सर हमारे बीट जो जगड़े हुए वही हमारा प्यार है आपको मैं यह सब इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप मेरे बारे में अच्छी तरह जान सके इन सारे जगड़ों को यही रोग दीजे आप मुझे मेरे भाईया को या मेरी फैमिली को तंग मत कीजे नो सर मैं कोई वार्निंग देने नहीं आया हूँ बस इतना कहने आया हूँ कि हम सब खुश रहें अब यही बात अगर मैं आपके बेटे से कहूँ तो उसे कुछ समझ में नहीं आएगा अभी गुस्से में होगा ना पर आप आपको बेटे के पिटने का दुख है ना आप समझ जाएंगे अक्सर जो इनसान गुस्से के बज़ाएं दुख में होता है ना वो बातों को बेटर समझ पाता है रोक दीजी अब यह सब अपने बेटे को समझाईए चलता हूँ मेरे माबाप के हम दो बेटे हैं एक मर भी गया तो कोई बात नहीं आपके पास सिर्फ एक है उम्मीद करता हूँ आप समझ गया हूँगे शिवारेटी और उसका बाप उससे बड़ा विलन देखा ना नाम सुनते हैं इसके पैट के लिए हो गई और एसे में तुखर जाकर उसकी क्लास ले रहा था तेरे में कहां से आ गई रही थी हिम्मत तुम जैसे दोस्त हो तो हिम्मत आ जाती है और उपर से जीप किसने चुराएं उसके तलाश में लगा हूँ है वो राम बोल राम भाईया का बना जरा सोच के देख शिवारेटी मेरे भाईया को मारना चाता है तो कितने सिंसिर आफिसर होंगे तो फिर हम राम भाईया के पास जाकर हमने ही जीप चोरी की थी यह बता दें क्या अगर ऐसा बोलेंगे तो वह हमें चेल में डालते का इस वक्त वह किसी की बात नहीं मानेगा और घर में पता चला तो प्रॉब्लम हो जाएगी शिवा रेड़ी की तरह डील करने के लिए ब पर में अधो बच्पन बरबाद कर दिया अब डि डूटी करके अपनी ज़वान ही बरबाद कर रहा है उसकी लाइफ तो पूरी डेड है यार वैजब ही गलती सारी मेरी है कभी उसकी वी एक लव स्टोरी थी लव उसकी लव्सटोरी को मैंने बिगाड़ защ इसलिए उसने मेरी लव स्टोरी बिगारने की कोशिश ते तुम्हारे भाईया भी एक टाइम के रोमियो थे जुलेट भी थी तोरी में विलन कौन था अकबर था गया कॉलेज के जमाने में भाईया श्वेता नाम की लड़की से प्यार करते थे कोई गाइडेंस नहीं मिला तो कई साल ऐसे ही बर्बाद करते हैं फाइनली वालेंटाइन स्टे पर उसे प्रपोस करने करते हैं लेकन इनकी किस्मत भूटी थी वहाँ पर भी मैं ही टकरा गया ओ माई गाट क्या बात है हां? स्टाब साइग कि एसी प्रेसा हाहा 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 यह रखो लव यू श्टूपड इडियट पसंद नहीं हा तूपूल वापस दे दो ना यह क्या इढरे लो तुमाइल लव बट यस्टुमाइफलावर यह का दा श्टा अगर तुमने एक मिनिट पहले काहा होता तो मैं एक सेट भी कर लेती तो अब अभी तुम्हारा भाई अगर तुमसे शादी करके तुम्हारे घर जाओंगी तो वह लफंगा रोज मेलेगा मुझे कित्ती प्राब्लम होगी भूल जाओ मुझे मुझे क्या पता वह उससे प्यार करता था मुझे लगता आज तक उसके दिल में वही लड़की है इसलिए तो सारे रिष्टे मना कर देता अब हम क्या करें श्वेता अभी जहां भी है उसे वहां से लाकर चो लाव स्टोरी रुग गई है उसे कंटेनियो करेंगे और अगर श्वेता की शनाई पहले बच जुकी होगी तो क्या नहीं बच गई बी पॉजिटिव नेगेटिव बातें मुझे और लखी को पसंद नहीं है स्वीटी वह लोग श्वेता को डूलने में लगे है तब तक थोड़ा रोमान्स हो जाए अब भोले तो हम उसे बहुत के घाट उतारे भाई यह खुद अपना बद्ला लेगा सर शाहर के सारे सेसी टीवी कमेरा के फुटेश चेक किये सर हमारी गाड़ी जूह से सांटा कुरूज तक गई उसके बाद बांदरा में जाकर रूकी सर वहाँ पर तीन लोगों को उतार कर गाड़ी आगे चली गई सर फिर वो तीनों चाय की टफरी पर गए सर जी सर दो दिन पहले 14 तारिक को 2548 नंबर की गाड़ी से तीन लोग तुमारे टफरी पर आया थे उनके बारे में जानते हो उस दिन तो बहुत लोग आये थे सर उनने परचान सकते हो क्या है हां शाय है कौन थे कौन थे कौन थे कौन थे बलो तूने उनने देखा है क्या गारी नंबर 2548 पुलिस की जीब थी पंगल वार के दिन 12 बजे तीन लोग तुमारी कप्री पर आये थे एक तीन लोग तेन लोग वहाँ बैटे थे थे यहां उन दोनों में बिस्किट को लेकर जगड़ा हुआ इसलिए दोनों पर मैंने गहर किया था समझे रहे थे चल दिखा है क्यों दिखाओ चाहे पानी चाहिए क्या कहा पुलिस वालों से रिश्वत पांग रहे तू जैसे तुम लग तो हमसे लेते नहीं हो अरे मेरे बाल होगे ना तो जीप पे यहीं लेकर रहूंगा अब यह जार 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 मुझसे पैसे लेगा पैसे लेगा मुझसे पैसे लेगा बच्णी पाइगा वा कि तुम्हारे भाया की लावर का एड्रेस मिल गया वो शास्त्री नगर में रहती है जाओ उसे किणाब कर लो लखी यह क्या चल रहा है जी भावना के प्यार की वज़े से तुम भावनाओं में क्यों महरे हो अरे वाव भावना क्यों आ आ गई तुम भी प्लीज सिट डाउन एक पैग लगाओ बताता हूं यह सब क्या कर रहे हैं अब कोई पिना नहीं चोड़िए इसे चोड़िए लिए क्या है पूलकी और कौन तो फिर लकी को मार डालो आपकी प्रॉब्लम सौल यह क्या किया बेटी उसे कुछ हो गया तो वो लकी है मामा माइंड ब्लो कर देता है तो मुझे तो बहुत जड़ लग रहा है लगी तो अच्छा लग रहा है लगी सच में तुम्हारे भया मुझसी इतना फ्यार करते हैं अगर नहीं करते तो इतने सारे रिष्टों को ठुक रहा थे कि मुझे भी लिष्टर बिल्कुल पसंद नहीं था सवर्दस्ती मेरी शादी करवा रहे थे मुझे तो अलड़का बिल्कुल पसंद नहीं है तुम्हारे कहने पर ही तो प्लीस ऑफिसर बन गया है मैंने तो कभी नहीं कहा था तो तुम्हारे मन की बात पढ़ ली तो पर चलो अलेकिन चलो तो चलो कहां से इस तरह रहा है वायरिंग क्यों रोक दी पुलेट्स कातम हो गए तो भागो लेकिन क्यों एए यह बी उसको त्माच की हेल्प कर रहा है पक्रों इसे आरो इसे इसे चोड़ना मत कर दो कि यह कौन लोग है जो तुमारे पीछे बड़े इस लड़की के घरवाले हैं अम यह लड़की कौर है अरे आप देख नहीं सकते दुलन है इसे भगा कर ले जारा हम आप भी भागो एक और लड़की अरे और कितनी लड़की है अरे ससूर जी आपको जवाब चाहिए झाल चाहिए जान चाहिए जान चाहिए जान चाहिए? भागे है ना? अपे जो मार रहा है ओक नियो मार रहा है ताली पागाला है जोला मुझे तुम्हारे घर के बाहर इतनी गाड़ियां क्यों खड़ी हैं अलो भाईया एसीपी हैं पापड़ बेचने वाले जोड़ी हैं जोज इतनी गाड़ियां खड़ी रहती हैं अरे रूक रूक कहा गया था तू तेरा फोन भी ओफ है वो छोड़ो मुझे बताओ यहां इतनी गाड़िया क्यों लड़की वाले आए हैं मेरी पर मिशन दिना लड़की वाले क्यों बुलाया तुमने दूनों ने पसंद कर लिया है और कितने दिन नाना करता रहेगा आई ज की बेटी का रिष्टा अब सिर्फ एक शुब मुहुरत का इंतजार है हाथ पंडी जी बताईए देखिए अगले महिने की 20 तारिक को बहुत दिव्य मुहुरत है मेरे लिए ओके है मेरे लिए ओके नहीं है मैं इस घर का मेंबर हूं या नहीं मुझे बताई बिना रिष्टा कैसे देखिया अब मेरा क्या होगा इसकी बात का ब्रावात बानो तुम अपती लाठी के मौ जारी रखो मुझे पता था तु काम बिगाड़ेगा इसलिए तेरे बिना सब सेट किया ओ माइग गौड तो मेरी जान ले ले लिए कार किसकी है पता है एससीपी साहब की और मैं उनकी होने वाली बीवे हूँ चल बड़ बड़ अरे मैं इसको सच कैसे बताऊंगा मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, मैं Japan की बन के रहोंगी तुमक्र करोगी मुझे नहीं पता जैसे मेरी शाली तुरुबाई ऐसे अपने व्याक है शाली तुबाओगे बस्पाको में! खुल! अरे! जो, दो! जो, भूत कर दो! एई! देखायने देथा! तुम्हारी होश उडाने की इंतिजार में थी वो क्या जैसे तुम मेरे हाथों में हो क्या वैसे ही मैं तुम्हारे दिल में हूँ मेरे वालप में भी तभी हूँ किती क्यूट लगए नू एक तरफ ये लड़की है जो मेरे लिए भागाई शाल के मंडप से, दूसरी तरफ आईजी की बेटी जो मेरे लिए बैटी है मंडप में वर मा मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ मैं बताता हूँ, ये प्यार बहुत पुराना है, इसे कट नहीं कर सकते, आई जी की बेटी को कल्टी दीजे ओई, तुझी क्या इतना आसान लगता है? मजबूरी में गदे को भी बाब बनाना पड़ता है, सर मतलब मेरा भाई गधा है, पहली बार है कल की बात किया, आपने मुझे पहली बार समझा, सर मेरा भाई गधा है, चोटा भाई गधा है तो, बड़ा भाई क्या हुआ, हाँ, अब सब ठीक है, सर सर मैंने सारी बाते क्लियर कर लिए आप कंफरूम कर लीजे क्या फूरी किसमती मेरी इसके पास आना पड़ा तुझे जो समझाए गया न बस वही कर मतलब क्या करूं तुझे अपना फर्ज निभाने का माउका मिला है उसका फाइदा वाध तेरी साफ साफ कहते तुझे मेरी हल्प चाहिए तुने जो कपड़े पहने हैं जूते पहने वो सब मैंने जरूरत भी तेरी इसलिए तो कह रहा हूं अपना फर्ज निभा है जोटी से रिक बस्टी तो अच्छा सुन मेरी और आजी की बेटी का रिष्ता तुडवाना है लेवल ठीक नहीं है क्या का अच्छा सुन मेरे भाइड और पसकर निकाल मुझे काम होग क्या हुआ, मैं अस्पताल कैसे पहुच्छ लेट जाओ, लेट होगे तो ही काम होगा हेलो, आम ली, दॉक्टर बली, मलेशा रिटन, क्या कहों को समझ नहीं आरा, आम की, लटी, मैं जो कहूंगा वही कहना मैटर के है, बताओगे, मैटर तो बताने आया हुँ मैं, ओ, यू मिन काम तमाम, करेक्ट, ओके, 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 नॉट अगें, राम को क्या हुआ, हेलो, आम ली, दॉक्टर बली, मलेशा रिटन, क्या कहों को समझ नहीं आरा, आम पी, जे पी, पी कह कहीं भी मार देता हु मैं, क्या हुआ, किस के उसमें दम है, किस में, दिल में, तुम इतने एक्साइटेट लग रहे हुँ तो तुम्हारा ही होगा, चलो साइड में चाह पीते, लेकिन बात क्या है, वो बताई ने डॉक्टर, वो अंदर जो है, वो आपका दमाद है क्या, नहीं होने वाला है, उनका, यह क्या है, एक अंजानी जगह चोट लगी है, और कहानी खत्म हो गई, कहानी खत्म मतलब, लेफ्स तूट गया, राइट फूट गया, बीच का मामला पूरा साफ हो गया, जड़ा खोल के बताई ना डॉक्टर साब, यूज यूर लाटी, आप इसके वेना डूटी कर सकते मतलब अपनी बेटी को रूम में बेज़ दो, वो खुद बताएगी कि सदन डेगा, डैडी, मैं जाओ क्या, जल्द बाजी मत क्या, रुक जा, तुम रुक जाओ, मैं जा सकता हूं क्या, जाओ, कर लेसे बहुत राद है, इसे, हालात क्या है, ये तो समझी गए होगे, बस तोना धीरत से काम लोगे, कहीं आप शादी तोड़ने की बात तो नहीं, एक दब ठीक का बेटा, अब मुझे आग्या दीजिए, हट्टा कट्टा इंसान, और क्या हो गया उसके साथ? ए, काम वा कि रही? बिचारे की शादी कैंसल हो गए, मेरे ही बिटे के साथ ऐसा होना था? आपकी शकल क्यों लग्यों डैडी? मेरी छोड़ तो इस तरह डांस क्यों कर रहा है? क्योंकि मैं खुश हो पापा, आप कोई परेशानी नहीं बचाएंगे तो, अरे रे, ओ माई गॉड़, लखी सीधा असपता ले गया और सरदर्द खतम हो गया, इसी की वज़े से सारी प्रॉब्लम थी, ओ ये, ओ ये, ओ ये, साब जी, मुझे लगता है, साथ से सिन का दिमाग खराब हो गया, बहु बद कर अपना, ओए, ज्यादा हो रहा है, आई जी की बेटी से रिष्टा तोड़ाने के लिए थाइंक्स, क्या का, रिष्टा जान बुछ कर तोड़ा है तुमने, हाँ मा, मैं श्वेता से प्यार करता था, और उससे शादी काने के लिए, आई जी साब की बेटी से रिष्टा तोड़वाना पड़ा, ये प्रॉब्लम लखी को बता है, उसने ड्रामा किया और शादी तूट गई यानि कि तू डांस इसलिए कर रहा था कि तेरी शादी तूट गई और क्या, तो आप लोग कह समझ रहे थे? क्यो रहे, डॉक्टर ने जो बोला वो सच नहीं था डॉक्टर ने क्या कहा, आप इतना डर क्यों रहे है पापा, मुझे शर्म आती है एई, डॉक्टर से क्या कहलवाया तूने, जो भी कहलवाया हो, छोड़ो ना, प्रॉब्लम सॉल हो गई न, मेरे सवाल का जवाब दे बता क्या कहलवाया था, उसने कहा माचिस में अब आग नहीं बची है, मतलब, मतलब वही जो तुम सोच रहे हो, तेरी तो, क्या रहा है, रहा हो गई, रहा है, प्लॉक्तर बेदाब सवादी कैसि दर्वाने के लिए तुझे कोई और रीजन नहीं मिलाता, क्या है, नहीं मि पूरा के बार्टमेंट जानता है, तुम कैसे ओफिसर हो, वरना क्या आई जी खुद यहां आता, तुम्हें अपना दामाद बनाने के लिए, और वो सब छोड़ना, तेरी मेरी नहीं बनती, ये शहर का हर एक इंसान जानता है, पर घर से बाहर निकालने के वज़ा है, तुम अब भी कहें, ऐसा इंसान हमारे के शहर में ढून कर नहीं मिलेगा, बात करते हैं, ये क्या है बाद, ये बारे में मुझे पता कर और मेरे बारे में जानकर कोई रेस शुरू मत का, क्योंकि रेस की खोड़ों पर लगाउं लगी हो, क्या है ज़के मेर वे अगाउं सुरू ए, क्या है, मेर वे बारे मेरा भीं लगाउं। लगढे लगवढे!! हलो सर, थोड़ा साइड में हड़ जा यह ना, वे, भाईया के प्यार के वज़े से, उस दिन किसी आवेश में मुझे पीड दिया था, मारने के बाद कम से कम, यह माधव शिवारेटी नाम का आदबी कौन सी तोफ है, कोई साधा इंसान नहीं है, वो अभी मरा नहीं है, अस्पतान में ही है, उठकर आएगा, और आकर तुझे काट डालेगा, यह नहीं जान्दा था के तुँ, मैं अस्पतान से बाहर आया, तो त जैसे कि माधव शिवारेटी तेरे लाइफ में है ही नहीं, तेरे साथ उसका कुछ हुआ ही नहीं हो, और तुखुशी से बाइट पर शेहर भर में इतने नॉर्मल होकर, इतना कूल होकर, कैसे घुम रहा है तुु। सर, आप है को है? क्या मैं आपको जानता हूं? तु, मुझे नहीं पहचनता, आप ये क्या कह रहे हैं सर? शायद आपसे कोई गलत फहमी हो गई है, क्या तु सक में मुझको नहीं जानता है, भॉल। देखो, अब मजाग बहुत हो चुका है, सीरियस्ली बता रहा हूं, जो हुआ उस बात को मैं भूल चुका हूं, मेरी लाइफ में या मेरे माइन में अब तुम नहीं हो, मेरे भाईया को मारने वाली बात मैं भूल चुका हूं, बहतर होगा तुम भी भूल जाओ। यही बात मैंने तेरे घर आकर तेरे बाप से भी करेंगा हूं, तुझे बताया नहीं है, नया दुश्मन मत बना शिवा, तू किसी अंजान इंसान से क्यों दुश्मन ही मोल ले रहा है, तेरी लाइफ अलग है, मेरी लाइफ अलग है, पब्लिक में खबर है कि किसी ने कस आ गया, तो हीरो मैं बन जाओंगा, जो तुझे महंगा पड़ेगा, आपको मिलने के बाद भी वो अब तक जिन्दा कैसे, उससे क्यों छोड़ दिया, क्यों छोड़ दिया उसे, बापा, बापा बता बापा, उसने मुझे बारा इसलिए नहीं पर आपने उसे जिन्दा कितना ही उससा है ना, बहुत तकलीफ हुई ना, मेरे दिल में भी घुस्से की आग चल रही है, मेरे पेटे की पिठाई करके, मेरे ही सामने बैटकर, मुझे ये वार्निंग देकर गया है वो, इससे मेरा खून खौल उठा है, मैं उसे उसी वक्त मार देता, लेकिन क्या तुम्हारे हाथों मरना होगा, उसे मारने से पहले, उसकी हिम्मत, उसकी अकाड, उसका खमन, उसे खतम करना होगा, और ये काम तू करेगा, उसकी वज़स से तेरे मंत्री बनने का सबनाम पूरा नहीं हो पाया बेटा, पहले उसे पूरा करो, उस पर वार करने वाला, खु जाएंगे तब आएगा मजा हाँ बापा उसे खुश रहने दो चाहिए जितने खेल खेलने हो खेलने दो इंजॉए करने दो मजे लेने दो उसकी जुन्दगी में वाखी बचे कुछी दिन उसे अपने तरीके से जीने दो वह जितना चाहिए उचले जितना घूमे आखेर उसे मेरे ही हाथ हो मना है मैं माधव शिवा रेटी शबत लेता हूँ के इस राज्य के राज्यमंत्री के रूप में अपनी पूरी निश्ठा से मेरे बेटे को MLC कोटे में मिनिस्टर बनाना है इलेक्शन में खड़े हुए बिना और बिना जीते आप लोग मिनिस्टर नहीं बनते क्या उसी तरह आप लोग मेरे बेटे को मिनिस्टर बनाएंगे जंता के रिए न्याय का काम करूँगा इश्वर को साक्षी मानकर मैं शबत लेता हूँ मेधावी शिवारेटे को पार्टे के मरे श्मीता उन्हें राचमंत्री पत की कुल्टों है तेरी स्रजा ही मेरा भगवान है पावर में आने कल मत जाने हूँ अब भूख लग रही है भूख लगी है जा मिटा ले घटित सच्चाई को इस प्रोग्राम के द्वारा पब्लिक के सामने लाकर हमने कई लोगों कर दे दिए हैं सिर्फ तुम्हारे डिपार्ट्मेंट को छोड़कर और आखिर में उनकी लाश मिली मुझे जिन पर शक है अगर मैं उनके नाम बताऊंगी तो शायद मुझे नियाय मिल जाएगा ये सोचकर मैं एक ऑफिसर के पास कई लेकिन उन्होंने बेना संकोच के बोलो ऑफिसर ने कहा कि मैं इंक्वाइरी करूंगा ज़रूर लेकिन बदले में मुझे क्या मिलेगा ये ये कहकर मेरे साथ बत्तमीजी की अपने गेस्टाऊस भी आने के लिए कहा उन्होंने धमकी दी कि अगर मैंने उनकी बात नहीं मानी तो मेरा किसी और से अवैच संबंद बताकर और मुझे मेरे ही पती का कातिल बताकर मुझे पर केस कर देंगे तुम क्या उस ओफिसर का नाम बता सकती हो उसका नाम है बता एसी पी राम उस नीच को कड़ी से कड़ी सजा दीजिए वाट इसके बाद तुम मुझे सिंदा नहीं छोड़ेगा इससे अचा है कि मैं जहर पी करो खुदा आत्मात्या कर लूँ इसे लोगों को सजा मिलना बहुत जरूरी है तभी समात साफ हुपाएगा किसने दिया उसे पुलीस का खागू तुर्ण सस्पेंट करके मुझ पर कालिक बोटकर उसे जड़क पर घुमाना चाहिए आम जीन लड़कियों का होटल में पकट देते हैं उनसे भी उसका कनेक्शन था सर वो हर एक बिल्दर से कमिशन खाता है सर यह क्या एलिकेशन से है आम वेरी सॉरी मिस्टर रांग यॉर सस्पेंड़ेट है झाहिए झाहिए अल kuv लुक्यो का ही ट्यकी एलिए पिल्द कर लुक्यों को थोजायो है यह रहार बुक्यों जा लुक्षरी छल जाल किल्द कीत कई कàng दो जाशे अच्कड़्या हुआ, सुगस्ते दूलिखे वर्मॉण शुश्ता हुए , अच्कतव्या अच्व संसे। एन हुआ, नुन से का बलत शाओ हुए स्के रहल व्रेई सुस्तानी दिक बलत शुस्तानी अचितानी नुन से किप पर शुआ, नुन से हुए यह लो थे माव तू कुछ मत बोल तू क्या है हम सब जानते हैं जान बुल्डोजर चला जाकर रहाँ उपर से ओर्डर मिले हैं म्यूनिस्पल रूल के हिसाब से साट फिट रोड है और आपने इल्लीगल कबज़ा किया हुआ है सारे पेपर से और हमें कोई नोटिस भी दिमिला यह क्या है आपने रिसेब किया इस पर आपका साइन जी है कोई जान बुछ कर कर रहा है सबती जी सर बहुत मेरा से बनाया सर तुम रास्ते पर आजाएगे सर आप रुक जाएए बस एक घंटा रुक जाएए ये काम आप जिसकी ओर्डर पर कर रहे हैं मैं उन्हीं से फोन करवाओंगा दो घंटे का टाइम लेलो और जाकर फोन करवाओ कर दो आए पिल्सके जाए कर दो जबाया अए है बāर आए है बार आए है बार आए है आजारा है और जारा है दर लोगदे के लिए क्वा सब्सक्राइब काने जा सकता है अजिए आने दो उसे यह खेल रोकते शिवा बहुत पच्टाएगा तू कौन हो भाई तूम कौन हो भाई तुम किसी पार्टी से हो क्या है अगर कोई प्रॉब्लेम हो ना तो आफिस आ जाना ओके ओई गुंडागर्दी मैंने अपने पापा से सीखिये और रैजनीती मैंने तुम से सीखिये सिर्फ तेरी फैमिली है हमारी फैमिली नहीं है अरे हां फैमिली अरे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो भाई वहाँ पर तो असली प्रॉब्लेम हुई है स्टार अरे जाओ देखो वहाँ पर क्या हो रहा है जीप ले जाने वाला और कोई नहीं तुमारा भाई था मेरा भाई तुम पर भरोसा करके मैंने गलती की तुमने भी धोखा दिया सच कह रहा हूं मुझे नहीं पता दो रहने दो राम मुझे कोई सफाई मत दो अब और अपने भाई को बचाने की कोशिश मत करो मेरा बेटा उस दिन नहीं मरा था आज मरा है तुम हरी वज़े से मर गया तुम हो उसके कातिल जीप उस दिन तुही ले गया था जीप तुही ले गया था या नहीं नहीं पता है उसमें क्या था शिवारेटी के सारे काले कारणामों के सबुत है उस जीप में सच्छाई क्या है तुन नहीं जानता शिवारेटी तुझे भारना चाहता था इसलिए मैंने माना उसे, उसी का बदला लेने के लिए इसाब कर रहा है, मानता हूँ, जीप चुराना गलत बात थी, लेकिन वो मार देता तुझे जिस दिन खाकी वर्दी पहनी थी, उसी दिन मैंने कफन पहन लिया था, मासर डरा रहा है तुझे, तो कोई भी बहाना बना ले तेरी गलती चिप नहीं सकती, एक सिंसेर पुलिस आफिसर की इमानदारी पे कीचड़ो चलवाये तुने, एक गुंडे और पुलिस आफिसर के ब गलती नहीं कह कह कर तुने, मेरा कैरेक्टर ये गलत साबित कर दिया रहे, अपनी गलती को तु पहले से ही जांता था, और उसी गलती को छुपाने के लिए, तुने प्यार का नाटक किया, और अपने इस बाई को इतना बड़ा धोका दिया, आर यू हैपी नहीं बाई, ते बेगल जा, अरी इतो भी क्या हुआ, अरी सबहो हमने आको, नाइस बीटिंग यू माधव शिवारेटी लेकिन मुझे एसे मत बुला ना नाव काल मी काल मी मंत्री या फिर मुख्य मंत्री हाहा यू अगर गुंडा शिवारेटी होता तो कब का तु मर चुका होता दुंडा गर्दी में क्या एक फटका मारा जान निकल जाती है पावर, पावर, पावर कहके अब तु मुझसे जुड़ गया है रेस शुरू कर दिया तुने माधव शिवा रेटी नाइस नेम तू भी मेरी तरह पागल है गया येस, तो चल दोनों रेस में दोड़ते हैं तुम्हारे लोगों में मैं किसको मारूँगा, कब मारूँगा, कैसे मारूँगा, मुझे भी नहीं पता पर मुझे तुम रोकोगी, रोक के दिखा बचालो, उनके मरने के बात तेरी ही मौत है समलकर शिवा रेटी, रेटी अंकल, अपने बेटे को संभालना गर इसे कुछ हुआ तो आपकी करतान उड़ा दूगा बावर मंत्री, सड़क बहुत खराब है, सीट बेल्ट लगा लेना ओ माइगाड, जल्दबाजी में इसे उठा मत लेना मंदिर में हजार नारियल चड़ा हूँगा, इसे जिन्दा रखना भगवार इसकी जान अब आप नहीं लोगे, इसकी जान लेगा, ये लगके हिससा लब भागा ले बारिश आगई, संभल कर ड्राइव करना रहे एपी जर्ने तुझसे कहा था ना मुझसे रेस मच शुरू करना शिवा रेटे बाग साले बाग, औरना तेरी पॉलिटिकल पावर को, ये बेल अगम खुड़ा अपनी होस पावर से मारे चोटे बाई, चोटे बाई, बाबरे ओ माइगाड अब मैं गाउँ जा सकता हूँ मिनिस्टर पूरी फैमिली को ख्लीन पोल कर थो पूरी फैमिली को क्लीन पोल कर थो अब है पेवोकुफ। उन लोंको सीरा यहां से संचान पहुचाने का था अरे अरे ये क्या होगा तरबासे को लो अच्छ। अच्छ। जबादा है? अच्छ। Maa, इस इसे चलाहे है? एध कि ऑच्छ। अबरूपने का दाई अच्छ। बहुत अच्छ। छोच्छ वी लागेबर भृंग दी क्षें इंस्पेक्टर लखी के एरिया में रावुडी जब यह पुलिस ओफिसर कैसे है छोड़े भाई अरे बाप ने बाप ओ माई गॉड अरे बाप स्टाट बड़ी अर्ण सुरू करो इंग्या चल रहा है अरे चल किलाओ मशीन आओ अर्ण लगाँ अर्ण लगाँ साले डॉक्टर इसे क्या हुआ है डॉक्मिया कैतरनेस पुलासिस दाचमर अलेज़ दाफ 8-4- अर्ण पर फिर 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 देंगे अर्ण जाज़ गुम्ने पर बादी बीमारी है ना नग्या यह यह किस्टेज़ पर है दोक्टर अकरी स्टेज़ पर हूँ मेरे मेरे छोड़ी भाई असामत पोल अरे डॉक्टर चाहे कुछ भी हो जाए मेरे भाई को बचा रो डॉक्टर ओ शिट तुम्हारे दिये क्रेडिट से हाई कमांड ने मुझे होम मिनिस्टर बना दिया बले इस राजी को बेजना पड़े मैं तुम्हारे कर्स चुकाऊंगा हेलो मत कर बकवास बचना मुश्किल है मेरे राजा को बचाने का और कोई चांस नहीं है उनकी कोई इच्छा है तो पूरी करके भेज़ दो हे बगवान राजा इन दो दिनों में तुम्हारे क्या इच्छा है बोलो इच्छा पूरी होने से पहले नहीं मरने दूंगा तुम्हारी आकरी इच्छा क्या है बताओ मुझे राजा बता हो ना राजा हमारे देश को क्रांती की जरूरत है सर सोचा था पुलीस ओफिसर बनकर मैं सब कुछ ठीक कर दूगा मेरी आकरी इच्छा है कि जिन्दगी में पुलीस ओफिसर बन जाओ सर पुलीस हाँ लेकिन दो दिनों में तुम पुलीस ओफिसर कैसे बनोगे रिलाक्स हो जाओ रिलाक्स हो जाओ तुम्हारे ख़ाइस पुरी होगी ऐसा नहीं होना चाहिए अज़क फौ मिदिस्टर सेके बनें। इनकी दिवीची दिब भीड़े और यह जानकर भी अब इंकी आज़ी मिचे पुरी नहीं करेंगे इनकी आध्रीचे पुरी किनग है ना बाबा जो इक के मोली बाबा सिर्फ इतना ही क्यों मुझे भी डॉक्टर बनाया ना जैसे आपको भी तो ओपने या राजा रिलाक्स रिलाक्स राजा एक दिन पुलिस ऑफिस हर बनकर मैं आपके लिए पुलिस की नोकरी नहीं कर सकता सब्या राजा ये तुम्हारी सर्विस किया पर जानता हो चोटे करजाना घंधों को रौट पार करवाना जब तुम ने आम आदमी रहकर यह सर्विस की तो मैं हो मिलिस्टर बना तुम पुलिस क्रेस्पेहन कर सब्सक्रोंगे तो मैं किस लेवल देख जाओंगा यह सब आजा अब मैं तुझे स्पेशल पुलिस ऑफिसर बना रहा हूं ये एक होम मिनिस्टर का वादा है तुम दो दिन के पुलिस ऑफिसर बन चुके हो अब बैच नमबर 78 ड्रोल नमबर 60 ट्रेंड इन दहरादून ये मेरा सीक्रेटली तयार किया गया वैपन है आपकी मर्जी हो या ना हो इस वैपन को यूज करना ही होगा दो दिन के लिए एज़ पुलिस ऑफिसर इसे आपको सिकार ना होगा अच्छा तो इसकी इतनी आउकात नहीं है अपने आपको देखो ये पेट है ये तर्मूज है ओम मिनिस्टर के बाद नहीं मानोगे तुम एनी डाउट्स 48 आर्स तुम सिर्फ एक मामूली पुलिस ऑफिसर नहीं रहे तुम एक होम मिनिस्टर बन चुके हो एंचायर डिपार्टमेंट लकी को ही फॉलो करेगा और कुछ चाहिए क्या सर मुझे फ्रस्टेटेड पुलिस ऑफिसर्स की एक स्पेशल टीम चाहिए सर इतनी सी बात ग्राडेड ग्राडेड तुमारे और्टर्स अगर गौई मानने सिंटर करता है तो इनसे उसकी बैंड बजा दो दो दिने है तुमारे पास जो मन में आता है कर सकते हो राचा मैं तुम्हें बस दो दिन के लिए खुश देखना चाहता हूँ सर एक बॉल फैकनी रह गई सर अहां तो फैक 48 घंटों तक मेरे लिए इस दुनिया से कॉन्टाक्ट छोड़कर एक चंड़ी यग्य कीजिए सर तो मेरे बचने के चांजिस वन परसेंट से बढ़ जाएंगे मेरे लिए इतना तो कर देंगे ना सर प्लीज सर यग्य शुरू हो गया है जा कर लोगों की सिवा करो अब 48 घंटों तक मैं ना किसी को दिखाई दूँगा और ना है किसी को सुनाई दूँगा पुजा स्टार्ट अरी राम हरी राम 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 इन 48 घंटों के लिए आप खुद अपने भॉस है अगर मैं 48 घंटों के लिए आपको सारी पावस दूँदों क्या करेंगे देखकर तो देखिये सर जी जी सर आप लोगों की ये सिंसियारिटी देख कर ही मैंने आप सभी के नाम से लेक किये हैं आपको ultimate powers issue कर रहा है एक ही मकसद हो बस जी भरके duty कर रही है तो यह सर मारा target क्या है हमारा target क्रिमिनल मिनिस्टर शिवा रेटी मुझे तो ये लोग भी पसंदा है मुझसे ज़्यदा तो इन्हें उस पर गुसार है उस शिवा रेटी को मसल दूँगा मसल दूँगा मसल दूँगा मसल दूँगा GT की तरह मसल दूँगा no more discussion sir बिल्कुल सही target दिया है sir उस शिवा रेटी को दोड़ा दोड़ा कर पूरे शहर के सामने मारूँगा उसके illegal धंदों को तबार कर दूँगा sir yes come on tell me come on tell me come on tell me बहुत frustration में लगते है frustration नहीं होगा तो और क्या होगा मेहनत करके किसी को रंगे हाथों को दो तो नेताओं का pressure दिल्ली में gang rape करने वालों को सजा देने के बजाए उनसे बाक्षीत किया जा रहा है frustration frustration नहीं होगा तो और क्या होगा आप मुझे पसंद आए sir आपने मुझे power दी चुटकी चुटकी बजा के सब की band बजा दूँगा आप हो को पांडे किल बिल पांडे आज ट्यूटी बराने की वज़े क्या है शीवा रेड़ी का फैसला जो करना है उसका फैसला करने में मुझे बहुत खोशी हूँ थी me too target on हमारा target सिर्फ शीवा रेड़ी है जब तक उसकी जड़े खोदना लूम हमारी force नहीं रुकेगी yes sir किसी की बात नहीं सुनेगी yes sir we don't hear anybody's order oh my god they call me kill bill pande kill bill pande sir सब को arrest कर लो ये श्पेशल कपने special team है specially मैंने डिजाइन की है आप भी एक पैलो sir must लगा idea thank you very much सब के लिए जीप में जागा कम पढ़ रही है sir एक को छोड़ दो NO oh my god उसमें क्या गया sir बस गिंती के चार बुलेट्स एक्स्ट्रा लगिस थी थोड़ा स्यादा हो रहा है भाई आप तो है ना sir ऐसे ही चला तो मैं भी नहीं बचूँगा थोड़ा सा कंट्रोल करो बिल नहीं हो सकता sir frustration 10 साल हो गए जी भर का duty कि भाईया अंदर रहेंगे तो ही हम duty ठीक से करवाएंगे भाईया शिवा रेड़ी से जुड़े सारे काले धंदों पर हम रेड करेंगे सारे एक साथ होंगे sir यह शिवा रेड़ी का अडिका है जिने रोकने की किसी मेहिमत नहीं है sir मुझे तो सिर्फ दोती नहीं मालूम है जो मैं आपको बता दूँगा बाखी कैसे पता लगाए जाए उसी से बुलवा ले ले उससे ही बुलवा लेंगे पर कैसे ही Attack को नो तुम लोग Good Frustration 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 Oh my God Frustration Sir Frustration Who are you guys? Special Rapid Force Do you know who is this factory? Minister Shiva Reddy He will say Shiva Reddy He will kill you Sir I don't understand your plan Kill Bill Pandey Special Officer Who is that? Phone do it Sir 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 This factory is your one Sir Yes The whole factory is my one Sir I didn't know Who are you going to put the raid? Central has appointed you Special Rapid Force Special Rapid Force? That means you are Sir That means I am Shiva Reddy I didn't know Sir I will talk to you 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 Yes Cash Next attack Sir I will talk to you This is Go Down Minister Tiwari I will talk to you Listen to me Please Control on your emotions Kill Bill Who is he? He is known as Red Moral Officer Shiva Reddy Sir This is your factory Yes That is too my Extremely sorry Sir Why did he say the confusion? This is Shiva Reddy This is Shiva Reddy Next attack What are you doing? You bloody This is your factory Sir Yes Yes I am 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 My You a good idea You are What an idea Sir You are You take the list You go Fustration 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 तुम हो स्पेशल ओफिसर तुम शिवारेडी हो तुम शिवारेडी हो तुम शिवारेडी हो और मेरा भॉस तो चराय मिस हो गया क्या मिस कर दिया है बुलेट देखने में मेरे जैसे ही दिखते घुसने के बाद गहराई दिखती है और घुसा मत दिलाओ पूरी तरह खतम हो जाओगे लेस्ट तुमारा स्टाइल मुझे पसंद आए लेस्ट देदो भई संबल कर देखना हैप़ी दिवाली उसके लिए तो अभी टाइम है ना आपके लिए जल्दी आने वाली है क्यूट बॉई इसका फ्रंट देखो तो मुनसिपालिटी बैक देखो तो वस्पस्ट ना ने तो ये स्पेशल ओफिसर कैसे आप सकता है मुझे कुछ समझ में नी आ रहा है मैं वो टाइम काम हूँ इसके फटने का कोई टाइम नहीं है दूट पांदे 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 ऑपरेटर्स सभी चैनल्स को फोन करो कॉन्टाक्ट अमीडिया इमीजिटल अपने चैनल्स का टीर भी बढ़ाना चाहते हो मीडिया का पावर किया दिखाना चाहते हो ये सब कोस्ट देन फॉलो अपने स्पेशल ओफिसर चार्ज ये फैक्टरी शिवा रेडी की है यहां नगली शाराब बनाई जाती है येस अचाय अचाय तुम्लों प्रिसे आ गए देरी बेंट बजाने आए बच्चू ये क्या लगा रखा है ये फैक्टरी शिवा रेडी की है हमें ख़वर मिली की ड्रग्स की स्मांगलिंग में ये शामिल था हम शिवा रेडी के लिए काम करते हैं उड़ा दो वसे विनिस्टर में धावी शिवा रेडी द्वारा चलाया ऐसा फैक्टरी में पाई गई नकली शराब फ्रेड करके फैक्टरी को सीज़ किया स्पेशल दी और उनकी दूसरी फैक्टरी में नखी व्यवाईयां की बरामत भी शिवा रेडी के सारे काले काना में सामने आ रहे है वो जन्ता का सेवक है या देश को या पैस वागी अब यह सारी इल्लीगल फैक्टरी आपी की आप अब एक अधे का था ना वह सारी फैक्टरीया मेरी ही है शिवा रेडी तू तो गया रे यह कौलो तुम लॉग नमबर यह सब काले धंदे उन्हीं के है ऐसा उन्होंने फोन पर कहा है अब वो साला फूम मिनिस्टर को फूम यह सारे वेपन्स अद्मान स्थैंशर एक्सचेंज अधिये नहीं को इसन चल्वा थे को हानु सिसन मुष्रिस को मिनिस्टर की सरेंशर यह कष coordon साइशर आव falls लिल्या कंष्टिश इरोग दो सो matter वरोग दो सेथितल धंदे उन्होंुंग है любим व्यmen। आए आए हमारasan में है तुने समार the बेलगाम anti-iała कारेह निEM को कितरे सर बेलकाम है बेलकाम बेलकाम् को कितरे सर बेलकाम है अब अगला अटाक करो मिनिस्टर के घर में गयर कानूनी हथियार क्या चीटिक चीटिक येस राजनीती के गुरु माने जाने माले शिवा रेडी बैमान निकले पोलिस अबसर राम को सस्पेंच करने के लिए एक औरत को बनाया चरिया ओस औरत का अस्ती जहरा अब सबके सामने आ गया है मुझे इस काम के लिए सेंसे ले थे खिवा रेडी, खिवा रेडी खिवा रेडी की पिता बेडी रेडी को भी मैं सेंसे इनने ब्रंगी हाथों पकरा आ होम मिनिस्टर अरे होम मिनिस्टर स्टेट में क्या क्या हो रहा है कुछ अंदाज है क्या हो गया सर तुमने किसे स्पेशल ओफिसर को अपोइंट किया है में को विश्वाला हुए कैंसर पेशेंट है सर प्रजा की सिवा करेगा सूच कर परमिशन देदी अरे सर यह क्या कर रहा है शीवार एडी को टारगेट करके सबकी बजार रहा है वह तुम्हें जैसे बेकार नेता जिब हमारी सर पे होते है तो हमारी ऐसी हालत हो जाती है ड्यूटी पर होते हुए भी तुम लोग हमें कमजोर कर देते हो उसने भले ही धोका दिया हो, लेकिर उसने डूटी पखो भी नहीं भाई है, पुलिस की पावर क्या होती या बता हो उसने, अब आप उपनी कुर्सी सबालो, सुबह तक तो वो सब साफ कर देगा, तो फिर आप उसे रोकेगा कौन, इस तरह के मुश्किल बरे हालात में, उसस मेरे उसके बीच कोई संबन नहीं है, अरे बंद करो अपना फैमिली ड्रावा, एक की बजाने के बीचे वो पूरे स्टेट को हिला रहा है, मीटर की बाद हुई थी, वो किलो मीडियों तक आग लगा रहा है, तुम्हारी को रिस्पोंसिबिलिटी है कि नहीं? इस वक्त मैं इसके पीछे कौन है, कौन है वो सला, कौन है वो सला, कौन है वो सला, मैं हूँ, मैंने किया वो सला, क्या मैं तुझे शकल से बेखुफ लग रहा हूँ, तेरे पीछे जो भी खड़ा है उसे मुझे अभी देख रहा है इसी वक्त, बता दे कौन है, बता कौन है, यूर लोसनो अगे माधव शिवा रेड़ी नाइस मीटिंग यू अगेन स्पेशल ओफिसर कैसे बना बे तू? बिना एलेक्शन के तू मिनिस्टर कैसे बना? वा! चीटिंग करके पुलिस ओफिसर बना तू? एक जैकले पावर पावर करता था ना पावर से ही मार गया तुझे सर आप फेक पुलिस ओफिसर हो? समझने में थोड़े लेट हो गए किल बेल तू? मैं ऐसा ही हूँ सर हमेशा लेट हूँ तो यह गौवर्मेंट मिशन नहीं था सर नो मेरा परसनल बदले का मिशन था मेलो रे मैं भी कित्त बड़काता कुत्ता कमीना हूँ मुझे माफ करदे रे मंत्री शिवा रेंडी को तुने फिर से गुंड़ा शिवा रेंडी बना दिया है यह गुंड़ा शिवा रेंडी का पावार यह गुंड़ा बड़ बलाना बलाना यह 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 हम यह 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 रच्पियो आसो, अग्सा 朝! मेरा टाइम अभी हो गया करेक्ट है यार मेरा टाइम भी हो गया अब तक तो पुलीस भी मुझे ढूंड रही हो अरे वैसे तु कैसे है लखी चीटिंग है अच्छा तुझे अरेस्ट करने के बाद मेरा मिशन कंप्लीट होगा मेरा इगो साटस्फाय होगा कौन है वो सबको बेवकूफ बना दिया शिट सबको चीट करके पूरे शेहर का नक्षा बदल दिया उसने अब नहीं चुड़ूंगा उसे यहां सरकार एक इमानदार ओफिसर वो क्या जबाब देगी आपने दोबारा वापिस जोएंग क्यों किया है यह सब सरकार आपसे करवार ही है यह आपका सैसर जेंटा है आप इस बार में क्या कहना चाहेंगे लक्की तुने सिर्फ मुझे हिने छेडा सीम को हो मिनिस्टर को पुलिस वालों को गवर्णमेंट को भी छेडा है योजार फिनिश्ट नमस्कर सीएम साम नगी अब तेरी लग गई तुमने इतना सब किया कुछी घंटों में पूरी कवर्मेंट को ही ला दिया CM को अपने सामने लाकर खड़ा कर दिया तुम्हारी वज़े से समझ में नहीं आ रहा है कहाँ जपने पूछ पाऊं यहाँ कोई बात चित नहीं होगी में के विश्ट, में के विश्ट कहकर तुझ पर बरोसा करके तुझे आगे कर दिया और तुने मेरे ही पिचा चुड़ा घौप दिया CM साफ, मुझे छोड़ दा तुम चुप रहा हूँ तुझे पता है तुने कितना बड़ा क्राइम किया इसके लिए तुझे उम्रकाद होगी इसने जो क्राइम किया उसके लिए उम्रकाद की ज़रूत नहीं है इसे तो फासी होनी चाहिए सर, इसे तो मीडिया के सामने फासी होनी चाहिए बाइलकी सर, अगर आप परमिशन दे तो मैं मीडिया को बताना चाहता हूँ कि इसने क्या किया सर, बाहर जो लोग खड़ें वो समझ थे कि CM साब ने बहुत अच्छा काम किया है क्या मैं उनसे कहूं कि ये सीम साब का काम नहीं था इसका दिमाग खरावा और इसने गवर्मेंट को चीट करके ये सब किया मीडिया से ये कह दू सर ओ मिनिस्टर ने ही पुलिस डिपार्टमेंट से ये काम करवाया ये सब कह रहा है हम सब बेवकूफ हैं बेअकल हैं कुछ नहीं कर सकते हैं इसलिए ये जिम्मेदारी उठाई एक कॉमन मैन में और उसने हम सब को दोखा देकर ये काम किया सर बाहर जो पबलिक खड़ी है वो कह रही कि अगले एलेक्शन में भी वोट इसी गवर्मेंट को देगी मैं बाहर जाकर कह दू कि ये काम इस गवर्मेंट ने नहीं किया बता दू क्या सर किसी और गवर्मेंट ने जो काम नहीं किया, वो इस गवर्मेंट ने कर दिखाया आप पो देखे, ये पब्लिक क्या कह रही है सिम और होम मिनिस्टर ने मिलकर जो निड़ने लिये और पुलिश डिपार्टमेंट ने जो अच्छा काम किया, वो वाकई काभीले तारीफ है अगले एलेक्शन में भी हम इसी कवर्मेंट को वोट देकर इसी सिम को दोबारा हम चुनेंगे मैं जाता हूँ मेरे भाई ने गलत काम किया है येस इसका चुना रास्ता गलत था लेकिन ये सही है इस राइट लकिन ये और राइट तो ने कोई गलती नहीं किया सिर्फ आज नहीं मेरा भाई हमेशा से राइट था मेरे भाई ने ही चीट करके ये काम किया है मैं ये बात बीडिया के सामने गर्व से कहूंगा आजाए कहा लेकर जा रहे हो इसे किसने अपॉइंट किया है भूल गए तुम मैंने मतलब मेरी गवर्मेंट का लिया हुआ फैसला था येस किस कमेर ने कहा कि तुमने गल्टी की गल्टी तो उसने की तुमने तो रोका लेकिन ये मीडिया को नहीं बता चलना चाहिए तो फिर मेरे भी कुछ डिमांड्स है ये स्पेशल्टी मैंस ही रहेगी इसमें किल्बिल हेड होगा मुझे अमेरिकन वीजा चाहिए अमरिका क्यों जाना तुम्हें पुलीस की नोग नहीं दे तुम सब दोगले हो मुझे नहीं चाहिए इसलिए ये सब कर पाया मेरे भाया की तरह सिंसियर ड्यूटी करने वाले पूलीस ऑफिसर्स को एक बार फ्रीडम देकर देखिए रिजल्ट इससे पचास को ना स्यादा होगा तुम मामुली इंसान नहीं हो राजा आप भी कौन से मामुली इंसान हो इस्पेशल ऑपरेशन के हैड्ट आफी दोना जार ओ माइ जल्दी जाओ राजा पेवां को सान्युक्राइड जल्दी जाओ राजा पेवां को सान्युक्राइड हम किलविल पांडे के जितनी भी तारीख करें उतना कम हो रुप जाए आपके सवालों का जवाब मैं ने दूँगा बस मुझे जो कहना है वो कहकर रहूंगा कभी भी कोई भी क्राइम हो तो प्रोटेक्ट लिएवसल आप लोगों से बड़ा कोई नहीं है यहाँ अन्यायक सामना कीजिए और हम जैसे पुलिस वालों के मदब कीजिए तो फिर मेरे डाड़ी फिल्म देखाएंगे नहीं हुआ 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 फेर मेरे डाड़ी फेल्म देखाएंगे नहीं हुआ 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 झाल झाल